हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग Machine Design के रिवीजन क्लास में आज हम लोग थर्ड चैप्टर देखने जा रहे हैं, जिसका नाम है डिजाइन ऑफ शाफ्ट। क्या देखेंगे? Third chapter design of shaft, ठीक है, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, शाफ्ट का अभिकल्पन। तो शाफ्ट क्या होता है पहले जानते हैं। तो शाफ्ट किसी मशीन का घूमता हुआ अंग यानी रोटेटिंग पार्ट होता है, जो अन्य घूमते हुए अंगों जैसे कि गियर, स्प्रॉकेट, पुली आदि को क्या करता है, सहारता है और टार्क ट्रांसमिट करता है, ठीक है, यानी बियर करता है या विथ स्टैंड करता है। बियर मतलब सहारना मतलब रोकना, और टार्क ट्रांसमिट करता है। शाफ्ट सामान्यतः कैसा होता है, वृत्ताकार काट का होता है, सामान्यतः वृत्ताकार का होगा, अदरवाइज वो रेक्टेंगुलर स्क्वायर क्रॉस सेक्शन का भी हो सकता है, ठीक है। अब शाफ्ट के प्रकार देखते हैं, टाइप्स ऑफ शाफ्ट। और आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि इसमें आप लोग लास्ट तक बने रहेंगे, ठीक है, क्योंकि ये थ्योरी तो इसका देखेंगे ही, लेकिन इसका थ्योरी से ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसके कुछ इसके न्यूमेरिकल हैं, तो कुछ इस पे न्यूमेरिकल भी हम करेंगे इस चैप्टर से, ठीक है, कैसे करते हैं सीखेंगे हम लोग। तो पहला है पारेषण शाफ्ट यानी ट्रांसमिशन शाफ्ट, ठीक है, टाइप्स ऑफ शाफ्ट के बारे में बता रहे हैं। तो वह शाफ्ट जो ऊर्जा ऊष्मा ऊर्जा स्रोत से यानी इनपुट से आउटपुट तक टार्क को ट्रांसमिट करता है उसे क्या बोलते हैं, ट्रांसमिशन शाफ्ट। जैसे एग्जांपल में counter shaft, line shaft, jack shaft, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम लोग बहुत अच्छे से पढ़े हैं, अभी रिवीजन कर रहे हैं, जल्दी जल्दी से रिवीजन करते हैं क्योंकि यहाँ पे इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है, इस चैप्टर में सबसे ज़्यादा। मशीन शाफ्ट क्या होता है, यह शाफ्ट किसी मशीन का ही अभिन्न अंग होता है, ठीक है, जैसे कि क्रैंक शाफ्ट, आईसी इंजन, ईटीसी। अब देखते हैं शाफ्ट का मटेरियल, शाफ्ट किस किस मटेरियल का बना होता है, ठीक है, शाफ्ट के पदार्थ यानी शाफ्ट किस किस मटेरियल के बने होते हैं। तो साधारण पारेषण शाफ्ट यानी कि ऑर्डिनरी, क्या ऑर्डिनरी ट्रांसमिशन शाफ्ट, शाफ्ट किसके बने होते हैं, मध्यम कार्बन इस्पात यानी कि मीडियम, ठीक है, medium carbon steel, medium carbon steel के बने होते हैं, ठीक है, मीडियम कार्बन स्टील के बने होते हैं। जैसे थर्टी सी एट, ये क्या है, इंडिकेशन है, ठीक है, कैसे इंडिकेट करते हैं carbon steel, plain carbon steels को इंडिकेट कैसे करते हैं, ये सब है, ठीक है ना। इसका मतलब होता है कि 0.30%, इसका मतलब हो गया 0.30% क्या है इसमें कार्बन है, 8% क्या है मैंगनीज है, ठीक है। और फोर्टी सी एट जैसे कि हो गया, तो ये मीडियम कार्बन स्टील, इनमें कार्बन प्रतिशत 0.35 से 0.4% तक होता है, मतलब 0.3 से भी आप कर सकते हैं, 30 भी कर सकते हैं, उससे नहीं कोई दिक्कत। इस प्रकार के स्टील इस्पात मशीनरी स्टील कहलाते हैं, ठीक है। इस तरह इस तरह के जो जो ये स्टील है जो ऑर्डिनरी ट्रांसमिशन के लिए यूज किए जाते हैं, वो क्या कहलाते हैं, मशीनरी स्टील कहलाते हैं, जो इससे बनाए जाते हैं जो शाफ्ट, ठीक है, जिस स्टील के। जब उच्च सामर्थ्य यानी कि जब उच्च सामर्थ्य की आवश्यकता होती है तब शाफ्ट बनाने के लिए क्या किया जाता है, उच्च कार्बन इस्पात जैसे कि फोर्टी फाइव सी एट अथवा फिफ्टी सी एट अथवा एलॉय स्टील का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। एलॉय स्टील जो होता है मिश्र धातु इस्पात है, ठीक है, जिसको हिंदी में बोलते हैं। प्लेन कार्बन स्टील की तुलना में क्या होते हैं, महंगे होते हैं एक तो, दूसरी बात एलॉय स्टील अपेक्षाकृत हायर स्ट्रेंथ के होते हैं, यानी इनका सामर्थ्य ज़्यादा होता है, हार्डनेस भी ज़्यादा होता है और टफनेस भी इनका ज़्यादा होता है प्लेन हाई कार्बन स्टील की तुलना में एलॉय स्टील का, ठीक है। उसके बाद कमर्शियल जो शाफ्ट जो होते हैं वो लो कार्बन स्टील के बने होते हैं। जो कमर्शियल शाफ्ट होते हैं वो किसके बने होते हैं, लो कार्बन स्टील के बने होते हैं, जिनमें कि माइल्ड स्टील, ठीक है, भी <clears throat> जिसे माइल्ड स्टील भी कहते हैं, ठीक है। लो कार्बन स्टील को हम क्या बोलते हैं, माइल्ड स्टील भी कहते हैं। तो इसमें <clears throat> कार्बन परसेंटेज जो है थर्टी परसेंट से कम होता है, ठीक है, zero point three zero percent, sorry thirty percent नहीं है। और <clears throat> कमर्शियल शाफ्ट जो है सामान्यतः क्या कहलाते हैं, इंजीनियरिंग आवश्यकताओं के लिए प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है। ये मतलब इंजीनियरिंग आवश्यकता आवश्यकताओं के लिए प्रयोग किए जाते हैं कमर्शियल शाफ्ट, सामान्य जनरल इंजीनियरिंग पर्पजेज के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक है। अब शुद्ध मरोड़ के अंतर्गत शाफ्ट का व्यास ज्ञात करना, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे आ जाता है, कुछ चीजें आपको बता देनी, मैं बता देना मैं उचित समझ रहा यहाँ पर कि देखिए एक्चुअली कहना क्या है कि यहाँ पे आपका सबसे पहले क्या लिखा गया है आपके आ, मतलब सिलेबस में ऐसे लिखा हुआ है कि determination of shaft diameter, determination of shaft diameter, ठीक है, सब्जेक्टेड टू प्योर टार्सन। तो अगर उस पर शुद्ध मरोड़ लगा है प्योर टार्सन, तो उसका शाफ्ट शाफ्ट का डायमीटर निकालना है, कैसे निकालेंगे, यही शाफ्ट का डिजाइन भी कहलाता है, ठीक है। तो वही हमने हिंदी में लिखा है, शुद्ध मरोड़ के अंतर्गत शाफ्ट का व्यास ज्ञात करना है। लेकिन आप जब सवाल लगाते हैं तो आप ये करते होंगे, क्योंकि हमने देखा है बहुत सारे बच्चों में इस चीज का, इस बात के लिए कंफ्यूजन, ठीक है, इसीलिए हम यहाँ पे क्लियर कर दे रहे हैं कि देखिए अगर शाफ्ट है, शाफ्ट पर कोई टार्क टी लग रहा है, जैसे यहाँ पे हम बनाए कोई शाफ्ट पर टी टार्क लग रहा है अगर, ठीक है, यहाँ पे फिक्स्ड है, ऐसे भी आप बना सकते हैं, तो टी टार्क लग रहा है तो यहाँ पे क्या होता है, एक प्योर टार्सनल इक्वेशन होता है टी बाई जे, ठीक है, tau upon R is equal to G theta upon L, ठीक है, जहां पे ये सभी अपना यूजुअल मीनिंग है, टाउ मतलब टार्क होता है, J polar moment of inertia होता है, ये सब आपको पता होना चाहिए पहले से ही, ठीक है, यहाँ पे डिटेल में नहीं आएंगे। जे क्या होता है, पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया यानी ध्रुवीय जड़त्व आघूर्ण हिंदी में जिसको बोलते हैं। टाउ क्या है, अगर ये आर रेडियस है, शाफ्ट का रेडियस लिया जा रहा है, तो टाउ उस समय क्या होगा, maximum induced torsional shear stress, यानी अधिकतम कर्तन प्रतिबल है, अधिकतम मरोड़ कर्तन प्रतिबल है जो कि शाफ्ट में उत्पन्न होगा, ठीक है, ये टाउ है मैक्सिमम वाला। और जी क्या है, आप <coughs> मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी है, इसको सी से भी डिनोट करते हैं, यानी दृढ़ता मापांक है। थीटा क्या है, ट्विस्ट, एंगल ऑफ ट्विस्ट है, यानी मरोड़ कोण है, और एल क्या है, शाफ्ट की लंबाई है, ठीक है। तो आपको अगर सवाल लगाना होता है तो केवल इसी से लगा लेते हैं, ठीक है, या ये यूज करके इन दोनों का कॉम्बिनेशन यूज करके लगा लेते हैं, तो वो तो ठीक है, सवाल लगाने के लिए आप इसको यूज करिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपसे अगर पूछ दिया how do how to determine the diameter of shaft, अगर यही सवाल कर दिया आपसे, क्योंकि आपके सिलेबस में ऐसे ही लिखा हुआ है, तो आप कैसे करेंगे, क्योंकि कई किताबों में ये सारी चीजें नहीं लिखी गई हैं, ये चीजें नहीं दी गई हैं, ठीक है ना, लेकिन हेडिंग आपका यही है, तो उसको कैसे करेंगे वो हम यहाँ पे बता रहे हैं। उसको आपको ऐसे करना होगा, ठीक है, ऐसे करना है आपको कि अगर पूछ दिया कि आपको ऐसे निकालना तो कैसे करेंगे, तो ऐसे करेंगे। क्या करेंगे, शुद्ध मरोड़ के अंतर्गत शाफ्ट का डिजाइन दो आधार पर होता है। हम लोग अब उसके बाद भी दो तरीके का लिखा भी है सिलेबस में आपके, स्ट्रेंथ क्राइटेरियन पर भी बताइए और रिजिडिटी क्राइटेरियन, दोनों के आधार पे। तो सामर्थ्य के आधार पे और दृढ़ता के आधार पर, दोनों के आधार पर बताना है, शाफ्ट का डिजाइन करना है, ठीक है, या डायमीटर निकालना। तो कैसे करेंगे, जो पहला लेते हैं, अगर सामर्थ्य के आधार पर लेते हैं तो यदि शाफ्ट पर टार्क टी लगाओ तो शाफ्ट का सामर्थ्य अर्थात मैक्सिमम टॉर्सनल शियर स्ट्रेस निम्न प्रकार दिया जाता है। हम लोग जानते हैं tau is equal to T R upon J, क्योंकि यही अभी तो था T by J is equal to tau upon R, यही तो हमने फार्मूला लिखा था ऊपर। इस फार्मूला, ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, is equal to G theta upon L B साथ में बहुत इंपॉर्टेंट है <clears throat> इसके लिए, ठीक है। तो टाउ जहाँ पे क्या होता है, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होता है, यही स्ट्रेंथ भी होगा उस समय के लिए शाफ्ट के लिए। टी क्या है, लगाया गया टार्क है, अप्लाइड टार्क है, आर क्या है, रेडियस है शाफ्ट की त्रिज्या, और जे क्या है, रे टाउ मैक्सिमम वाला है, ये ध्यान दीजिएगा, अगर रेडियस लेंगे तो मैक्सिमम होगा, क्योंकि हम लोग जानते हैं, देखिए यहाँ पे हम बता दें एक बार कि जो एक्चुअली में जो स्ट्रेस उत्पन्न होता है वो रेडियस पर सबसे ज्यादा होता है और सेंटर पे जीरो होता है, ठीक है ना। तो इसीलिए मतलब सबसे बाहर आउटर फाइबर में सबसे ज्यादा होता है, ये ध्यान देने वाली बात है। और जे क्या है, ध्रुवीय जड़त्व आघूर्ण यानी कि पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। अब इसको आगे बढ़ा देते हैं, जब इसको यही चीज अब ऐसे करके करके लिखेंगे, ऐसे मान लेते हैं अगर सॉलिड शाफ्ट हो तब क्या होगा, तो मान लेते हैं पहला सॉलिड शाफ्ट, जब शाफ्ट ठोस हो तो शाफ्ट का व्यास डी है, और मान लेते हैं शाफ्ट का व्यास डी है तो कैसे निकालेंगे शाफ्ट का व्यास, तो आर इज इक्वल टू इस फार्मूले में क्या हो जाएगा, डी बाई टू हो जाएगा, क्योंकि आर होता है डी बाई टू। जे क्या होता है हम लोग जानते हैं पाई डी के घात चार बटे बत्तीस होता है, ठीक है। यहीं पे अगर आई होता तो पाई डी के घात चार बटे चौसठ हो जाता है, ठीक है ना। यही अंतर होता है जे और आई में, अगर मतलब फार्मूले के बेसिस पर देखें तो ये अंतर होता है, लेकिन इनमें बहुत ज्यादा अंतर है, वो वो सारी चीजें यहाँ पे डिस्कस करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद तो मैक्सिमम टॉर्सनल शियर स्ट्रेस फिर से जब कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि टाउ इज इक्वल टू हम अभी क्या लिखे थे, टी आर बाई जे ही तो लिखे थे, तो आर और जे का जब वैल्यू रखेंगे तो आर के जगह पर हमने डी बाई टू रख दिया और जे का अपना वैल्यू रख दिया, तो यहाँ से आ गया tau is equal to sixteen T upon pi D cube. अब यहाँ से बताइए सॉलिड शाफ्ट के लिए यहाँ से डायमीटर डी निकाल सकते हैं कि नहीं, यहाँ से लिख सकते हैं D cube is equal to, ठीक है, <clears throat> ये इक्वेशन एक है तो यहाँ पर हम लिख देते हैं D cube is equal to sixteen T upon pi tau. यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, इस फार्मूले से डायमीटर निकाल सकते हैं, जहाँ पे ये क्या है, परमिसिबल स्ट्रेस होगा उसके लिए, क्योंकि इतना मैक्सिमम उत्पन्न होता है, ठीक है ना, तो यही परमिसिबल होगा, मतलब इससे ज्यादा उत्पन्न होने देना नहीं है शाफ्ट में, ठीक है ना। तो यही टाउ का इस इक्वेशन से, तो यहाँ पे <clears throat> अब अगर यही हालो शाफ्ट हो जाए तो हालो शाफ्ट के लिए आपका जो है वैल्यू वगैरह चेंज हो जाएंगे, जैसे आर के लिए डी आउटर पॉइंट टू हो जाएगा, जे इतने इस फार्मूले से लिखा जाएगा, और फिर क्या हो जाएगा, हम एक चीज और मान लेते हैं सवाल को इजी बनाने के लिए, C is equal to D I upon D O, ये मतलब एक रेशियो बना लेते हैं, बहुत ईजी हो जाता है इससे, ठीक है ना। सी इज इक्वल टू क्या, D I upon D O, यानी कि इनर डायमीटर और आउटर डायमीटर, क्योंकि हालो शाफ्ट होगा तो दो डायमीटर होंगे, इनर भी होगा आउटर भी होगा। तो वहां पे क्या कर दिया, यहाँ से डी आउटर जैसे ही कॉमन किया तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, D I upon D O रह जाएगा और सी के पावर फोर कर देंगे, यानी जे को ऐसे लिख देंगे फिर हालो शाफ्ट के लिए, ठीक है। तो यहाँ से हो जाता है आपका, जब फिर से फार्मूले में वही टाउ इज इक्वल टू में रखेंगे तो ये फार्मूला आपके पास बन के आ जाता है। जब वही पे रखेंगे जो अभी वैल्यू निकला तो यहाँ हो गया tau is equal to sixteen T upon pi D outer का cube one minus C two. तो देखिए अब याद करना आसान हो गया, टाउ इज इक्वल टू फार्मूले को sixteen T upon pi D cube ऐसे कर लीजिए, सॉलिड शाफ्ट है तो, हालो शाफ्ट है तो क्या sixteen T upon pi D outer का क्यूब और ब्रैकेट में one minus C to the power four. बस ये ध्यान रखिए सी क्या है ये लिख दीजिए हमेशा, D I upon D O, ठीक है। यहाँ से क्या हो जाएगा, बिल्कुल आसान हो जाता है याद करना, ठीक है। तो अब चाहे आप वही चीज जब सवाल आपको लगाना हो तो चाहे आप ये फार्मूला डायरेक्ट यूज करिए, क्योंकि बहुत से बच्चों को परेशानी होती है इसको डायरेक्ट यूज करने से, वो डरते हैं क्योंकि किताबों में क्या लिखा है, किताबों में यूज करता है T by J is equal to tau upon R. तो भाई सही है, आपको अगर मन करता है तो यही यूज करिए, लेकिन ये भी यूज करने में कोई बुराई नहीं है, क्योंकि उसी उसी भाई इसी के लिए तो उसी से तो आया है सब कुछ रख के वैल्यू रख के। लेकिन हाँ अगर कर पूछेगा कि कैसे आप डायमीटर डिटरमाइन करेंगे तो उसके केस में आपको यही सारा प्रोसीजर करना पड़ेगा। केवल ये फार्मूला लिख के आ जाने से आपका काम नहीं बनेगा कि हाँ ये फार्मूला लिख दिए कहेंगे कि इसी से हम जो है डायमीटर कैलकुलेट करेंगे, नहीं वो सही नहीं है। तो ऐसे करना है आपको, ठीक है, अगर पूछ दिया तो। और सवाल लगाते वक्त चाहे ये लगाइए चाहे ये लगाइए, बात कोई उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों सेम फार्मूले है। बस हमने क्या किया, इसमें क्या किया है, आर और टाउ, आर और जे के वैल्यू को पुट कर दिया, जिससे क्या हो गया, सिंप्लीफाइड फार्मूला हो गया एक बार में सीधे याद करने के लिए, ठीक है। अब देखिए तो वही हमने लिखा कि एक और दो वहां पर लिखा था कि नहीं, तो सामर्थ्य के आधार पर समीकरण एक तथा दो से ये आपको लिखना बहुत जरूरी हो जाएगा, तब शाफ्ट के व्यास प्राप्त करते हैं, ठीक है ना। यानी समीकरण एक जो हमने अभी बनाया था और समीकरण दो, इन्हीं दोनों से हम क्या कर सकते हैं, सामर्थ्य के आधार पर, यानी on the basis of स्ट्रेंथ या स्ट्रेंथ क्राइटेरियन के आधार पर हम लोग क्या कर सकते हैं, शाफ्ट का डायमीटर निकाल सकते हैं। दूसरा है दृढ़ता के आधार पर यानी रिजिडिटी क्राइटेरियन की बात करते हैं। तो जब शाफ्ट पर टार्क टी लगा हो तब मरोड़ कोण किस प्रकार से दिया जाता है। अभी हमने फार्मूला देखा T by J equal to G theta upon L, तो यहाँ से थीटा क्या हो जाएगा, T L upon G J, ठीक है ना। तो यहाँ से क्या हो जाता है, theta is equal to T L upon G J हो जाता है, जहाँ पे सारे वही वैल्यू हैं जो हमने अभी बताया पीछे, ठीक है। <clears throat> वैल्यूज में कोई दिक्कत नहीं, मतलब टी जे क्या है ये सब आपको पता है। उसके बाद अब बात करेंगे इसमें फिर से वही कर लेंगे कि जब मान लेंगे कि थीटा जो है, जब शाफ्ट शाफ्ट क्या है, सॉलिड है, सॉलिड शाफ्ट के केस में क्या होगा, डायमीटर मान लीजिए डी है, तब क्या होगा, जे is equal to वही ये फार्मूला हो जाएगा। तो यहाँ से क्या, अब इस फार्मूले में केवल जे ही तो पुट करना है, तो जे को पुट कर दिए तो थीटा इज इक्वल टू यहाँ से क्या बन जाता है, theta is equal to T L upon इतना जो हो जाता है बन जाता है। अब इसको फिर से आगे सिंप्लीफाई करते हैं जब, तो आपको क्या मिलता है, ये हो जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये ध्यान देने वाली बात है कि ये रेडियन में होगा, ठीक है, यानी थीटा इज इक्वल टू जो लिखा है formula thirty two upon pi T L upon G D to the power four, ये किसमें हो जाएगा, रेडियन में हो जाएगा, ठीक है। तो ये रेडियन में होगा, तो अगर डिग्री में बदलना होगा तो क्या करेंगे हम, एक सौ अस्सी बटे पाई से गुणा कर देंगे, तो एक सौ अस्सी बटे पाई से गुणा करेंगे तो बत्तीस गुणे एक सौ अस्सी और बटे क्या हो जाएगा, पाई स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, और T L upon G D D to the power four. तो अब क्या हो जाएगा, ये डिग्री में हो जाएगा, यानी फार्मूला आपका सीधे हो गया। इसको जब सॉल्व करते हैं लगभग लगभग पाँच सौ चौरासी आता है, तो आप यहाँ से डायरेक्ट फार्मूला कर सकते हैं <coughs> जब थीटा डिग्री में हो पाँच सौ चौरासी T L upon G D to the power four, तो इस आधार पर डी का मान निकाल सकते हैं कि नहीं, कि D to the power four हो जाएगा पाँच सौ चौरासी T L upon G theta. और यहाँ पे थीटा किसमें है, डिग्री में, आपको सोचना भी नहीं है कि आ, आप बदलें रेडियन में कि नहीं, क्योंकि सवाल में हमेशा आपका किसमें होता है, थीटा डिग्री में होता है। तो अब सवाल लगाते वक्त चाहे ये करिए, लेकिन प्रोसीजर में तो ये लिखना है अगर पूछ दिया तो। अच्छा है आप सीधे वही फार्मूला, आप वही स्टीरियोटाइप जो हम लोग करते हैं जी थीटा अपान एल, यही यूज करिए, T by J is equal to G theta upon L, इसे करिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये लगाएंगे तो और आसान हो जाएगा आपके लिए, ये लगाएंगे तो थोड़ा कठिन हो जाएगा। यहाँ पे थीटा को ध्यान रखेंगे, रेडियन में रखेंगे तब जाके आंसर आएगा, नहीं तो गलत हो जाएगा पूरा। और यहाँ पे आप डिग्री में रखेंगे, ये भी ध्यान देना है, ठीक है, यहाँ पे रेडियन में नहीं रखना है। तो इस तरह से हो जाता है। अब वही हालो शाफ्ट हो तो हालो शाफ्ट के केस में हम बताए हैं वैसे ही कर देना जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ आपके सामने, इसको फिर बोलने की जरूरत है नहीं, सब आपके सामने है, अगर आप देख देखते चलेंगे तो आपको पूरी बात समझ में आ जाएगा। फिर वैल्यू रखेंगे, वही पुट करेंगे, फिर फार्मूला हो जाएगा, फिर वही होगा पाँच सौ चौरासी टी एल डी आउटर के पावर फोर हो जाएगा, one minus C to the power four. तो दोनों में कोई फार्मूले में अंतर नहीं, फार्मूला याद करने के लिए आप ऐसे याद कर सकते हैं। जो हो गया पहला वाला हो गया थीटा इज इक्वल टू पाँच सौ चौरासी सॉलिड शाफ्ट के लिए T L by G D के पावर फोर, और ये हो गया पाँच सौ चौरासी T L upon hollow shaft के लिए जी डी आउटर के power four one minus C to the power four. तो बस देखिए वो सेम आया जैसे उसमें था पीछे वाले में, ठीक है, कोई अंतर देखने को नहीं मिला। अब आगे देखते हैं, <clears throat> तो यहाँ पे वही फार्मूला लिखा हुआ है, यहाँ पे यहाँ पे वही फार्मूला लिखा हुआ है। फिर अगला लाइन जो लिखा हुआ जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपको लिखना, समीकरण तीन तथा चार से, क्योंकि इसको हम चार बनाए हैं और इसके पीछे वाला जो आया था वो तीन था। दृढ़ता के आधार पर यानी रिजिडिटी क्राइटेरियन पर आप इस इन्हीं दो समीकरणों से आप क्या कर सकते हैं, शाफ्ट का डायामीटर निकाल सकते हैं, ठीक है। अब <clears throat> थीटा के कुछ परमिसिबल वैल्यू होते हैं, अनुमेय मान मतलब परमिसिबल वैल्यू, मतलब थीटा कितना होना चाहिए वर्किंग कंडीशन में प्रैक्टिकली, ठीक है। तो अगर नॉर्मल कंडीशन है, अगर जनरल कंडीशन लेते हैं, सिंपल ऑर्डिनरी कंडीशन, तो ऑर्डिनरी कंडीशन में आपका थीटा जो होता है एक डिग्री होना चाहिए प्रति ट्वेंटी डी लंबाई, शाफ्ट की लंबाई में। यानी कि अगर ट्वेंटी डी आप एल को लेते हैं, यानी शाफ्ट की लंबाई ट्वेंटी डी के बराबर लेते हैं, तो एक डिग्री से ज्यादा नहीं होना चाहिए, एक डिग्री के बराबर ही होना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। क्या, एंगल ऑफ ट्विस्ट यानी मरोड़ कोण, ठीक है। तो मरोड़ कोण एक डिग्री से ज्यादा नहीं। अगर लाइन शाफ्ट है तो लाइन शाफ्ट के लिए आपका कितना होना चाहिए, तीन डिग्री से बरा, तीन डिग्री के बराबर या उससे कम होना चाहिए प्रति मीटर शाफ्ट की लंबाई के लिए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ट्वेंटी डी नहीं है, एल इज इक्वल टू कितना लेना, एक मीटर, यानी एक मीटर शाफ्ट की लंबाई में तीन डिग्री से ज्यादा नहीं होना चाहिए, उससे कम या उसके बराबर होना चाहिए, ठीक। उसके बाद अगर मशीन टूल्स की बात करें तो मशीन टूल्स के लिए कितना होता है, थीटा जो होता है वो less or equal to zero point two five degree, यानी 25 डिग्री से कम या बराबर होना चाहिए। और यहाँ पर भी एल कितना लेंगे, एक मीटर लेंगे, यानी प्रति मीटर शाफ्ट की लंबाई के लिए, ठीक है। अब देखते हैं आगे, अब देखते हैं अगला जो है बेंडिंग मोमेंट के आधार पर एक्चुअली है, ठीक है। तो सबसे पहले हमको आपको बता देते हैं बेंडिंग इक्वेशन क्या होता है, क्योंकि ये जानना जरूरी है। <clears throat> अभी तक था प्योर टार्सनल पर, प्योर टार्सन जब लग रहा था, तो अभी पहले बेंडिंग इक्वेशन सीधे समझते हैं। तो बेंडिंग इक्वेशन क्या होता है, सिंपली हम लोग जानते हैं M upon I is equal to sigma B upon Y. आप एफ अपान वाई लिखते होंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। सिग्मा बी मतलब बेंडिंग स्ट्रेस है, आप एफ भी लिख सकते हैं, ठीक है। I is equal to E upon R होता है, ठीक है। तो ई यहाँ पे ई अपान आर का कोई उतना आ, मतलब नहीं है जो शाफ्ट के डिजाइन में होगा, ठीक है। तो इसीलिए इसको छोड़ रहे हैं क्योंकि अभी आपके लिए एग्जाम से ही रिलेटेड पढ़ना है, तो इसको छोड़िए। तो इसी इस इक्वेशन को देखिए, तो इस इक्वेशन में एम क्या है, आ, किसी भी बीम पर अप्लाइड बेंडिंग मोमेंट है, आई क्या है उस बीम का क्रॉस सेक्शनल क्या है, आ, उस बीम के क्रॉस सेक्शन का मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, ठीक है। सिग्मा बी क्या है, <clears throat> आपका बेंडिंग स्ट्रेस है, और वाई क्या है, न्यूट्रल एक्सिस से दूर, सबसे दूर सरफेस फाइबर का, चाहे वो ऊपर की ओर हो चाहे नीचे की ओर हो, वो डिस्टेंस है, ठीक है। तो अगर यही शाफ्ट पर आपका लग रहा हो, मान लीजिए अगर शाफ्ट पर यही बेंडिंग मोमेंट लग रहा हो, जो कि लगता है, अभी हम आगे क्योंकि देखेंगे, मान लीजिए किसी शाफ्ट पर बेंडिंग मोमेंट लग रहा हो तो शाफ्ट के केस में बीम ही है ये, ठीक है, अब बीम ही है, बशर्ते बस यहाँ पे थोड़े से डायमेंशन चेंज हुए, तो एम अपान आई तो वही रहेगा, आई तो मान लीजिए वो तो मतलब यहाँ फार्मूले से रख देंगे पाई डी के घात चार बट्टे चौसठ, उससे कोई दिक्कत नहीं है। वाई जो हो जाएगा वो रेडियस में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, और मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस जो हो जाएगा सिग्मा बी उसी से लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ से ये हो जाता है, और ई आर आर को छोड़िए, इससे कोई दिक्कत नहीं है, इसको मतलब इसको हटाइए। तो ये हो गया हमारा बेंडिंग इक्वेशन, ठीक है, और इसका यूज होगा किसमें, शाफ्ट के डिजाइन में, तो उसी को इसका यूज होगा, तो हम लोग देख रहे हैं कैसे होगा। एक्सल बात करते हैं पहले, एक्सल। एक्सल क्या होता है, एक्सल यानी धुरा। तो शब्द धुरा उस शाफ्ट के लिए प्रयोग किया जाता है जिस पर अनुप्रस्थ भार, जैसे कि बियरिंग प्रतिक्रिया, मतलब अनुप्रस्थ का मतलब होता है ट्रांसवर्स लोड, ट्रांसवर्स लोड, अनुप्रस्थ भार का मतलब ट्रांसवर्स लोड, जैसे कि बियरिंग रिएक्शन, बियरिंग प्रतिक्रिया मतलब बियरिंग रिएक्शन, ठीक है, बियरिंग रिएक्शन के कारण नमन घूर्ण यानी कि बेंडिंग मोमेंट, नमन घूर्ण यानी कि बेंडिंग मोमेंट, ठीक है, लगा होता है। यदि यह कोई टार्क, कोई उपयोगी टार्क बोलेंगे, यानी कि यूजफुल टार्क पारेषित यानी ट्रांसमिट नहीं करता है, यानी इस पे टार्क एक्चुअली में नहीं लगता है, ठीक है ना। एक्सल ऐसा कंपोनेंट होता है जिस पर केवल और केवल बेंडिंग मोमेंट लगता है। तो रेलवे एक्सल इसका एग्जांपल है, ठीक है ना। तो <clears throat> रेलवे एक्सल में आप देखेंगे ना, रेलवे एक्सल में एक्चुअली में जो पावर का ट्रांसमिशन होता है वो एक्सल पे नहीं होता है, एक्सल के माध्यम से नहीं होता है। उसमें जो होता है, आपको आपको बताएं, हम लोग थ्योरी ऑफ मशीन में पढ़े हैं, लोकोमोटिव रॉड ऑफ कपलिंग लगा होता है, कपलिंग रॉड ऑफ लोकोमोटिव, मतलब वो उसमें रॉड लगा होता है और वो जो मैकेनिज्म बताए उसके माध्यम से पावर का ट्रांसमिशन एक जगह से दूसरे जगह, एक पहिए से दूसरे पहिए पर होता है। वहां पे शाफ्ट नहीं टार्क ट्रांसमिट करता है, शाफ्ट केवल क्या करता है, सिंपली पूरे बियर करता है, मतलब पूरे भार को, बोगी के भार के साथ साथ सारी भार को, मतलब जो उसके ऊपर लगा है उसको सहन करता है। तो भार लगने के कारण क्योंकि वो रिएक्शन होता है, रिएक्शन भी होता है क्योंकि पटरी पर लगा होता है, तो उसकी वजह से रिएक्शन भी आता है, तो उस पर क्या होता है, इस वजह से उस पर क्या होता है, बेंडिंग मोमेंट लगता है। एक्चुअली में पूरा बोगी का भार जो दिया जाता है वो या तो सेंटर पे लगाया जाता है, जो कि धुरा बॉक्सेज के द्वारा होता है। आप लोग देखे होंगे ऐसे छोटे छोटे बॉक्सेज होते हैं जिनको धुरा बॉक्स बोलते हैं, यानी एक्सल बॉक्सेज बोलते हैं, उन उनके थ्रू स्प्रिंग के माध्यम से उस पर फोर्स लगता है। नहीं देखते हैं स्प्रिंग लगे होते हैं, स्प्रिंग के द्वारा ही एक्सल पे लोड लगता है। तो जो एक्चुअली रेलवे का एक्सल होता है उस पर केवल और केवल ट्रांसवर्स लोड लगा होता है और उसके कारण उसमें बेंडिंग मोमेंट आता है, तो उसमें कोई टार्क नहीं लगता है, जिसे जिससे दिक्कत नहीं है। केवल आप कह सकते हैं कि यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट लग रहा है तो बेंडिंग मोमेंट द्वारा एनालिसिस आप आराम से कर सकते हैं, ठीक है।
अब देखिए एग्जाम्पल में जैसे कहा, एग्जाम्पल में rear axle of railway wagon, railway wagon का जो रियर एक्सल होता है, ठीक है, उस पे। अब देखिए मतलब पहला एक्सल छोड़ के दूसरे वाले पे, पीछे वाला, पहले पर तो जाएगा। उसके बाद नोट में कुछ और भी चीजें हैं, जैसे कि कभी-कभी एक्सल भी टार्क ट्रांसमिट करता है, जैसे ऑटोमोबाइल रियर एक्सल में, तो ऑटोमोबाइल में तो एक्सल पर ही ट्रांसमिट होता है, लेकिन रेलवे वाले में नहीं, ठीक है। एक एक्सल पहिए के साथ रोटेट भी कर सकता है, दूसरा नोट है, और अथवा सिंपली पहिए को सपोर्ट कर सकता है, ठीक है। उसके साथ रोटेट भी करेगा या फिर सिंपली सपोर्ट करेगा, लेकिन ये नहीं है कि रोटेट नहीं करेगा, तो रोटेट करेगा लेकिन टार्क उस पर नहीं लगेगा, रोटेशन का वो फ्रीली रोटेट करेगा, ठीक है। अब देखते हैं आगे, शाफ्ट का व्यास ज्ञात करने करना जबकि उस पर केवल क्या लगा हो, बेंडिंग मोमेंट लगा हो। तो ये भी आपके सिलेबस में लगा लिखा हुआ है कि determination of shaft diameter when subjected to pure bending, तो वो कब होता है, एक्सल पर ही होता है, मतलब एक्सल का व्यास ज्ञात करना या एक्सल का डिजाइन करना, क्योंकि एक्सल ही होता है वो कंडीशन, प्रैक्टिकल कंडीशन जिसमें किसी शाफ्ट पर केवल बेंडिंग मोमेंट लगा होता है, ठीक है। तो एक्सल का डिजाइन भी है ये, तो अगर आपसे एग्जाम में पूछ दिया एक्सल का डिजाइन तो यही लिखना है। तो अब मान लीजिए, माना किसी शाफ्ट पर बेंडिंग मोमेंट एम लगा हो, या फिर एक यहाँ पे शाफ्ट के जगह पर आप एक्सल भी कर सकते हैं, मतलब अगर आपका एक्सल का डिजाइन पूछा तो इस शाफ्ट के जगह पर एक्सल आप कर दीजिएगा, ठीक है, बात उतने से ही, बस उतने से ही आपका काम बन जाएगा। तो अधिकतम नमन प्रतिबल अभी हम देखें फार्मूले से, ठीक है, M I upon sigma B upon R की है ना, वाई की जगह आर कर दिए क्योंकि शाफ्ट था, तो सिग्मा बी यानी मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस क्या होगा, एम आर अपान आई होगा, ठीक है। तो यहाँ पे वही लिखा गया एम आर अपान आई। अब जो है आगे चलते हैं, जहाँ पे आर शाफ्ट का व्यास है और आई क्या मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ये हम लोग जानते हैं, ठीक है। अब उसके बाद ए है सॉलिड शाफ्ट। अब मान लेते हैं सॉलिड शाफ्ट होता, क्योंकि दोनों चीजें हो सकती है, सॉलिड और हालो। तो जब शाफ्ट जो है सॉलिड होगा यानी ठोस होगा, तो और शाफ्ट का व्यास हम मान लेते हैं डी है, स्मॉल डी है, तब क्या होगा, R is equal to D by two और I is equal to इतना होता है, पाई डी के का घाते चार बट्टे चौंसठ होता है। यहाँ पे क्या कर देंगे, फिर बेंडिंग वाले में, बेंडिंग वाला जो फार्मूला था बेंडिंग स्ट्रेस वाला, उसमें क्या कर देंगे, रख देंगे, ठीक है, नमन प्रतिबल वाले फार्मूले से, तो, तो ये आपका फार्मूला बन जाता है। अब फिर इसमें भी दिक्कत होता है बच्चों को कि वो पढ़ते हैं M upon I is equal to sigma B upon O, तो यूज करना है या आर आप यूज करिए, यूज करना है तो इसको यूज करिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको अगर पूछ दिया कैसे डिजाइन करते हैं तो आपको यही प्रोसीजर करना पड़ेगा और इस फार्मूले पे आना पड़ेगा। तो चाहे आप इस फार्मूले को यूज करिए सवाल लगाते वक्त, चाहे ये करिए, बात कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में से कोई कर सकते, ठीक है। <clears throat> अब देखिए, हालांकि ये कॉम्पैक्ट है, एकदम एक बार में आ गया है, तो आपको कोई इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है, इससे आसान हो जाता है। दूसरा, अगर हालो शाफ्ट हो तो वही सेम प्रोसीजर जो पीछे वाले में किए हैं आप लोग करते जाएंगे, फिर जो है हम लोग किस फार्मूले पे आ जाएंगे, फाइनली फाइनली इस फार्मूले पे आ जाएंगे हालो शाफ्ट के लिए। तो एक बार बता दे, जब सॉलिड शाफ्ट होगा तो सिग्मा बी हो जाएगा thirty two M upon pi D cube, direct formula, ठीक है।
तो इससे डायमीटर निकालेंगे इस इक्वेशन से, और अगर हालो शाफ्ट हो तो thirty two M upon pi D outer का क्यूब यानी बाह्य डायमीटर है, और minus one upon one minus C के पावर फोर, यहाँ सी क्या है D I upon D O है, ठीक है, क्योंकि यही दिया भी होता है क्वेश्चन में, तो आप आराम से रखेंगे सवाल लग जाएगा, नहीं तो अगर आप दोनों करने लगे कैलकुलेशन आपका बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, या फंस भी सकते हैं। तो समीकरण एक तथा दो से यहाँ पे जो है ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समीकरण एक तथा दो से क्या कर लेते हैं हम लोग, शाफ्ट का व्यास या एक्सल का व्यास ज्ञात कर लेते हैं, ठीक है। शाफ्ट का व्यास ज्ञात करना जबकि शाफ्ट पर संयुक्त नमन तथा मरोड़ प्रतिबल मरोड़ घूर्ण लगा हो, यानी संयुक्त यानी कंबाइंड। अब आ गया, ये भी दिया था कि कंबाइंड बेंडिंग और टार्सनल स्ट्रेस जब लगा हो, टार्सनल सॉरी टार्सनल मोमेंट लगा हो तो कैसे शाफ्ट का डिजाइन आप करेंगे, ठीक है, तो उसको हम लोग देखते हैं। तो अगर जो है मान लीजिए केवल अभी एक एक का कंसीडरेशन करके चलते हैं, मान लीजिए बेंडिंग मोमेंट एम लग रहा है तो सिग्मा बी इस फार्मूले से दिया जाएगा, हाँ। अब यहाँ पे देखिए कह रहा है कंबाइंड, तो यहाँ पे ये ध्यान देना है, तो यहाँ पे सिग्मा बी हो जाएगा, और केवल और मान लीजिए कि केवल टार्सनल मोमेंट लगा हो तो टार्सनल शियर स्ट्रेस जो होगा ये हो जाएगा, ये फार्मूला इतना तो हमको पता है। लेकिन क्योंकि इस पर दोनों एक साथ लगता है तो स्ट्रेस एलिमेंट कुछ ऐसा आपको दिखेगा, कुछ ऐसा स्ट्रेस एलिमेंट दिखेगा जिसमें क्या लगेगा, बेंडिंग स्ट्रेस जो कि सिग्मा एक्स है, सिग्मा एक्स से दिखा रहे हैं जो बेंडिंग स्ट्रेस है, और टाउ जो लगेगा शियर स्ट्रेस लगेगा, ठीक है, ये आप लोग मॉस में पढ़े होंगे थोड़ा बहुत, ठीक है। उसके बाद इसमें दो फार्मूले बनते हैं, एक होता है अधिकतम principal stress, maximum principal stress, उसका फार्मूला होता है sigma one is equal to sigma x plus sigma y upon two plus under root sigma x minus sigma y upon two का whole square plus tau x y का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, सिग्मा वाई तो जीरो है क्योंकि अभी स्ट्रेस एलिमेंट ध्यान दीजिए, और सिग्मा एक्स सिग्मा बी के बराबर है क्योंकि इस पर क्या लगता है, केवल बेंडिंग मोमेंट लगता है एक्सियल डायरेक्शन में, और टाउ एक्स वाई किसके बराबर है, टाउ के बराबर है जो कि शियर स्ट्रेस लगता है, टार्सनल शियर स्ट्रेस। और सिग्मा बी का मान कितना होगा यहाँ पे, थर्टी टू एम अपान जो वही चीज आ, या एम एम आर अपान कर लेंगे वो तो ठीक है, चलिए इसको अभी छोड़ते हैं क्योंकि सॉलिड शाफ्ट के लिए थर्टी टू एम सॉलिड और हालो अभी नहीं कर रहे हैं, अभी छोड़िए। तो अभी क्या हो गया, अभी सिग्मा वन जो हमको मिल गया यानी मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस मिल गया वो इतना मिल गया, sigma one is equal to sigma B by two plus under root sigma two by sigma B by two का स्क्वायर प्लस टाउ का स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया। जब उसमें रखेंगे ये फार्मूले में, इस फार्मूले में जब रखेंगे तो भाई यही तो आएगा, ठीक है। अब इसके बाद आगे देखते हैं, अब जब अधिकतम शियर स्ट्रेस की बात करेंगे यानी मैक्सिमम शियर स्ट्रेस की, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस फार्मूला होता है tau max is equal to under root sigma x minus sigma y upon two का whole square plus tau x y. तो यहाँ से क्या हो जाएगा हमारा मैक्सिमम शियर स्ट्रेस, उसके रख देंगे सिग्मा एक्स और सिग्मा बी तो सिग्मा वाई जीरो है, टाउ एक्स वाई टाउ के बराबर है, यहाँ पे रख देंगे, ये हमको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये एक और दो है समीकरण, एक और दो याद रखेंगे। अब अब मानेंगे कि मान लीजिए शाफ्ट क्या है आपका, हाँ सॉलिड है। तो सॉलिड शाफ्ट के केस में क्या करेंगे, सिग, सिग्मा बी निकालेंगे इतना आएगा, और टाउ जो निकालेंगे, क्योंकि हम लोग अभी कर चुके हैं ये सब, टाउ जो निकालेंगे यानी मैक्सिमम टार्सनल शियर स्ट्रेस इतना आएगा sixty T M upon pi D cube, इसका आएगा thirty two M upon pi D cube आएगा, ठीक है। अब इसके बाद क्या कर देंगे, जो सिग्मा वन का फार्मूला है यानी मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस का फार्मूला है उसमें रख देंगे, ये हमारा फार्मूला बन जाएगा एक साथ sixteen M upon pi D cube plus under root sixteen M upon pi D cube का whole square sixty T upon pi D cube का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए क्यों क्यों यहाँ सिक्सटीन हो रहा है, क्योंकि sigma by sigma B by two था, ठीक है ना, इसीलिए हो रहा है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे सिग्मा बी बाई टू था, यहाँ पे सिग्मा बाई बी बाई टू था, तो इसीलिए बत्तीस से क्या हो गया, आधा हो गया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब जब आगे देखेंगे हम लोग तो यहाँ पे देखिए, जब sixteen T upon pi D cube T उनमें से कॉमन ले लेंगे जो पीछे वाला था, ठीक है, इसमें से आप sixteen upon pi D cube जब आप कॉमन ले लेंगे, यहीं पे हम बता देते हैं, sixteen upon pi D cube जब आप कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, एम एम बचेगा, इसमें क्या बचेगा, under root M square plus T square बचेगा। तो इस तरह से फार्मूला हो जाता है सिग्मा वन यानी मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस जो उत्पन्न होगा कंबाइंड केस में। तो यहाँ पे थोड़ा सा मूव करा के यहीं पे बता देते हैं। तो जो आपका मैक्सिमम क्या किसी बात कर रहे हैं, maximum principal stress, maximum principal stress जो उत्पन्न होगा आपका सिग्मा वन, वो कितना होगा, sixteen upon pi D cube bracket में M plus under root M square plus T square, इतना जो है आपका क्या उत्पन्न होगा, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस। किसके वजह से, कंबाइंड बेंडिंग मोमेंट और टार्सनल मोमेंट के कारण। बेंडिंग मोमेंट एम है, टार्सनल मोमेंट टी है, और टाउ मैक्स जो आपका आएगा यानी मैक्सिमम शियर स्ट्रेस जो उत्पन्न होगा कंपोनेंट में यानी शाफ्ट में होगा sixteen upon pi D cube, ये वाला टर्म होता नहीं है तो ये गायब हो जाएगा, under root M square plus T square. तो ये आ गया दोनों स्ट्रेस है। अब हम लोग जानते हैं कि शाफ्ट जो है किसका बना होता है, डक्टाइल मटेरियल का। तो हम बताए थे कि डक्टाइल मटेरियल के केस में क्या होता है, आपका ये वाला ज्यादा ये वाला अप्लीकेबल होता है, है ना। दूसरा maximum shear stress theory, maximum principal stress theory valid नहीं होता है, ठीक है ना। तो ये ये किसके लिए, ब्रिटल के लिए, तो इसका यूज नहीं करते हैं, लेकिन आपके किताबों में दिया है तो कोई बात नहीं, अगर आपका दिया है तो सवाल लगाने के लिए दिया तो आप कर सकते हैं, सवाल लगाइए, ठीक है, निश्चिंत होकर। लेकिन ये मानिए कि ये गलत है, ठीक है, ये सही तरीका नहीं है। जो टाउ मैक्स है वो जो है आपका सही है, मतलब इस फार्मूले से आपको डिजाइन करना है, जब कंबाइंड लगा होगा तब, कंबाइंड एम और टी दोनों लगा हो तब। अब इसमें क्या होता है, कुछ इक्विवेलेंट बेंडिंग मोमेंट और इक्विवेलेंट टार्सनल मोमेंट का कॉन्सेप्ट आता है कि अगर मान लीजिए <clears throat> यहीं पे समझा देते यहीं पे, ठीक है। अगर मान लीजिए कि एम और टी न लगा होता, ठीक है, केवल और केवल बेंडिंग मोमेंट लगा होता और उस बेंडिंग मोमेंट के कारण इतना बेंडिंग स्ट्रेस आता और उसको हम लोग मान लीजिए एम ई से दिखा रहे हैं, तो हम फार्मूले में क्या लिखेंगे, thirty two M E upon pi D cube. अभी फार्मूला देखे हैं ना, तो इसको इससे कैलकुलेट जब आप करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, pi D cube pi D cube cut जाएगा, सोलह जो होगा दो बार में कटेगा तो यहाँ पे आएगा बत्तीस का दो हो जाएगा, तो एम ई बराबर एक्चुअली में हो जाता है, थोड़ा सा और मूव कराते हैं इसको ऊपर, एम ई एम ई बराबर होता है M E one upon two bracket में M plus under root M square plus T square. इसी को हम लोग बोलते हैं इक्विवेलेंट बेंडिंग मोमेंट। इसका मतलब क्या है कि अगर एम और टी दोनों न लग के, यानी कि बेंडिंग मोमेंट और टार्सनल मोमेंट दोनों न लग के केवल उसमें बेंडिंग मोमेंट ही लग जाए, ठीक है, जो कि एम ई मान का होगा, तो वो सेम स्ट्रेस इतना ही इतना ही प्रतिबल उत्पन्न करना चाहिए, इतना ही इतना ही बेंडिंग स्ट्रेस, क्योंकि ये नॉर्मल स्ट्रेस है तो बेंडिंग स्ट्रेस ही है। तो उसको आप जब रख देंगे तो यहाँ से आपको कैलकुलेट करके ये मिल जाएगा, यानी सिग्मा वन के जगह पर आप क्या रख रहे हैं एक्चुअली में thirty two M E upon pi D cube रख रहे हैं, तो आपको ऐसे कट जाएगा तो एम ई का मान, तो इसी को हम बोलते हैं equivalent bending moment. Equivalent torsional moment का भी वही कॉन्सेप्ट है कि अगर आपका एम और टी न लग के केवल टार्क लगे इस पे, ठीक है, उसको हम लोग इक्विवेलेंट टार्क बोलते हैं, टी लगे, तो उस केस में अगर केवल टी लगेगा तो उस केस में जो है ये टी कितना उत्पन्न करता है प्रतिबल, इतना ही टाउ मैक्स के बराबर है। तो आप जानते हैं टी लगने से कितना प्रतिबल उत्पन्न होता है, sixteen T upon pi D cube. हम लोग ये फार्मूला पढ़े ना, sixteen T upon pi D cube, क्योंकि यहाँ पे टार्क क्या है, टी है। जब इसको इसके बराबर कैलकुलेट करेंगे तो 16 से 16 कट जाएगा, पाई डी क्यूब से पाई डी क्यूब कट जाएगा, तो टी यानी इक्विवेलेंट टार्सनल मोमेंट आपका आ जाएगा under root M square plus T square, ठीक है। तो इक्विवेलेंट टार्सनल मोमेंट ये हो गया, ये कॉन्सेप्ट हो गया, और ये हो गया इक्विवेलेंट बेंडिंग मोमेंट। हिंदी में बोलते हैं समतुल्य, क्या है नाम लिख देख लीजिए इसे, इक्विवेलेंट, ठीक है, इसी को हिंदी में बोलते हैं समतुल्य। और बेंडिंग मोमेंट रहेगा वो तो आपको पता ही है, टार्सनल मोमेंट रहेगा तो ये है, ठीक है। तो ये इस तरह से ये होता है, ठीक। अब जो है आगे देखते हैं, तो यहाँ पे वही सब चीज़ें हैं, इसमें कोई वो नहीं है, वही जो बताएं equivalent bending moment, equivalent torsional moment, ठीक है। अगर हालो शाफ्ट होगा तो वही चीज़ ऐसे कर लेंगे आप लोग, ऐसे सवाल लगाते हुए चलेंगे। हालो शाफ्ट के केस में जब शाफ्ट खोखला है और बस, हाँ, तो जब हालो शाफ्ट होगा तो क्या करेंगे, खोखले शाफ्ट के लिए डी आउटर हो जाएगा, डी इनर हो जाएगा, अंतर्व्यास सी जो है ये हो जाएगा, और वैसे ही जैसे उसमें करते आ रहे हैं पीछे सारे सभी में, वैसे ही यहाँ भी करते जाएंगे करते जाएंगे, सारे वैल्यू ऐसे पुट करते हुए जाएंगे, फाइनली आपको ये आंसर मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, ये हमारा मिल जाएगा, सिग्मा वन का मान इतना मिल जाएगा।
सिग्मा वन का मान इतना मिल जाएगा, ठीक है। क्या आया एक्चुअल में, बस एक्स्ट्रा एक तो यही तो आया, one minus C to the power four, यही एक्स्ट्रा एक आया है जो कि सब में आ रहा था। टाउ मैक्स में भी वही हाल है, ठीक है, टाउ मैक्स में भी वही हाल है, बस इतना ही एक्स्ट्रा आएगा। अब बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके सिलेबस में लिखा है, A M S C S sorry A S M E code, ठीक है, फॉर शाफ्ट डिजाइन, ठीक है। तो ये है American Society for Mechanical Engineers, full form जिस इसका जो है वो है ए एस एम ई का फुल फॉर्म है अमेरिकन सोसाइटी, ठीक है, फॉर मैकेनिकल इंजीनियर्स। ये है उसका कोड है शाफ्ट डिजाइन के लिए, इसका एक कोड यूज किया जाता है, मतलब शाफ्ट कैसा भी हो, ठीक है, इसी के आधार पर, मतलब इसी के जैसा जो है शाफ्ट को डिजाइन करना है, ठीक है, मतलब इसी जो जो यहाँ पे बोला गया जाएगा वही प्रोसीजर फॉलो करके शाफ्ट का डिजाइन किया जाता है एक्चुअली में, ठीक है। तो ये प्रैक्टिकल एक तरह का है, ये आपका आइडियल नहीं है जो आप सवाल में डिप्लोमा में करते हैं हमेशा के लिए, ठीक है। ये आपके लिए नया चीज डाला गया, जो पहले करते थे उसमें केवल क्या था, सब आइडियल सब आइडियल, तो थोड़ा ये प्रैक्टिकल, तो थोड़ा प्रैक्टिकल चीज भी देखते हैं। देखते हैं ASME code for shaft design क्या है, मतलब शाफ्ट के अभिकल्पन के लिए एएसएमई कोड क्या है। ये अमेरिकन बोले ना, American Society for Mechanical Engineers, ये पूरा नाम है, ठीक है। एएसएमई कोड के अनुसार क्या होता है, अनुमेय अपरूपण प्रतिबल यानी टाउ मैक्स का मान बिना कीवे वाले शाफ्ट के लिए यील्ड स्ट्रेंथ इन टेंशन का क्या लेते हैं 30%, या फिर अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ का कितना लेते हैं 18% में से जो मान कम होता है। अब इन दोनों मान को लेंगे और उसमें से जो मान कम होगा उसी के बराबर लेते हैं। अभी आगे समझ जाएंगे हम लोग क्या एक्चुअली कर रहे हैं। तो टाउ मैक्स कितना लेंगे, इसलिए टाउ मैक्स आप कह दीजिए, टाउ मैक्स यानी मैक्सिमम जो स्ट्रेंथ लेंगे, ठीक है, वो कितना लेंगे 0.30 SYT लीजिए, ठीक है। मतलब ये जो है शाफ्ट का स्ट्रेंथ होगा, मतलब शाफ्ट का टाउ आता है ना, एक्चुअली जो हम लोग टाउ यूज निकाल रहे हैं 32 या 16 T upon pi D cube करके, वो एक्चुअली में क्या है, टाउ मैक्स ही है, ठीक है, ये मैक्सिमम शियर स्ट्रेस ही होता है। तो वही टाउ मैक्स इतना लेंगे या फिर इतना लेंगे, ठीक है। ये एस वाई टी क्या होता है आप लोग जानते हैं, एस यू टी क्या होता है, जो भी इसमें से कम होगा उसको लेंगे। यदि कीवे हो तो उपरोक्त मान को 25% कम कर लेते हैं, यानी जो भी आएगा मान, ठीक है, और जो भी उसमें से कम होगा उसका 25% कर देंगे, अगर शाफ्ट में क्या लगा हो, कीवे लगा हो तो। देखिए प्रैक्टिकल कंडीशन में शाफ्ट पर केवल बेंडिंग मोमेंट या केवल टार्शनल मोमेंट नहीं लगा होता है, ठीक है, जो कि आपका मेनली जो अगर रेलवे एक्सल को छोड़ दिया जाए तो, तो हमेशा शाफ्ट पर टार्सनल मोमेंट के साथ साथ बेंडिंग मोमेंट भी लगा होता है, क्योंकि उस पर गियर लगे होते हैं, पुली लगे होते हैं, तो उनके कारण जो होता है उसमें तनाव वगैरह आने के कारण, फोर्सेज लगने के कारण बेंडिंग भी होता है, ठीक है, शाफ्ट का बेंडिंग भी होता है, इसीलिए ये चीज आया है, ये कंबाइंड वाला ही है। तो एसएमई कोड के अनुसार बेंडिंग मोमेंट और टार्सनल मोमेंट को गुणांकों केबी तथा केटी से क्रमशः गुणा कराते हैं, ठीक है। ये गुणांक क्या होते हैं, शॉक और फटीग यानी झटका और थकान ऑपरेटिंग कंडीशन में उत्पन्न होने के कारण आते हैं। मतलब शॉक और फटीग आता है जो कि ऑपरेटिंग कंडीशन में वाइब्रेशन होने के कारण आता है, ठीक है, जो शॉक और फटीग, ठीक, उसमें क्या कर देते हैं केबी और केटी, मतलब इसी के वजह से केबी और केटी का गुणा करते हैं किसमें, एम और टी में, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं हम लोग आगे, नोट जो ASME code maximum shear stress theory of failure के लिए वैलिड है, क्योंकि बिल्कुल उसी का फार्मूला का यूज किया जाता है। तो यहाँ पे टाउ मैक्स जो आपका मिल जाएगा, क्योंकि मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी मतलब tau max 16 T upon pi D cube क्या कर देते हैं, अंडर रूट, देखिए यहाँ पे के बी लिखा हुआ है, के बी एम का होल स्क्वायर और प्लस के टी टी का होल स्क्वायर। ये क्या है, के टी और के बी क्या है, वही चीजें हैं। के बी क्या है, संयुक्त झटका एवं थकान गुणांक है फॉर बेंडिंग मोमेंट, ठीक है ना। बेंडिंग मोमेंट के लिए combined combined shock and fatigue factor है, या कोफिशिएंट कह सकते हैं, फटीग फैक्टर ही बोलेंगे, ठीक है। और केटी क्या है, combined shock and fatigue factor for torsional moment, torsional moment के लिए। तो इस फार्मूले से हम लोग एक्चुअली डिजाइन करते हैं। लेकिन यहाँ भी टाउ मैक्स कैसे लेना है याद करिए, या तो आप 0.30 SYT लेंगे या फिर 0.18 SUT, इन दोनों में से जो भी कम होगा वो लेंगे, ठीक है। टाउ मैक्स का मान यहाँ पे, ठीक। और अगर कीवे होगा तो जो भी कम आएगा उसको क्या करेंगे, 25% और घटा लेंगे, ठीक है, यानी 75% ही लेंगे। उसके बाद यहाँ पे रखेंगे और देखेंगे कि 60 पर कितना बेंडिंग मोमेंट लग रहा है, कितना टेंस टेंसाइल मोमेंट लग रहा है, सॉरी ट्विस्टिंग मोमेंट लग रहा है, या आ, आपका <clears throat> टार्क कितना लग रहा है, ट्विस्टिंग मोमेंट या टार्क बात एक ही है। उसके बाद केबी और केटी कैसे रखते हैं, ये आगे है आपके सामने। केबी और केटी के लिए वैल्यू जो है यहाँ पर दिए गए हैं आपके सामने। केबी और केटी कहाँ से लेंगे, तो ये हो गया एप्लीकेशन। अगर लोड जो है ग्रेजुअली अप्लाइड है तो उसके लिए केबी 1.5, केटी 1.0। अगर लोड सडनली अप्लाइड है यानी माइनर शॉक्स हैं, ठीक है, ग्रेजुअली अप्लाइड में तो कोई शॉक होगा नहीं, लेकिन जब सडनली अप्लाइड होगा तो उसमें भी माइनर शॉक ले रहे हैं, ठीक है, माइनर मतलब कम शॉक लग रहा है, तो 1.5 से 2.0 तक लेते हैं केबी, और केटी क्या लेते हैं वन, वन से लेकर 1.5 तक। लेकिन लोड सडनली अप्लाइड हो और मेजर शॉक हो, यानी मतलब ज्यादा शॉक लग रहा है, ठीक है, तो उस समय 2 से 3 लेते हैं केबी और केटी लेते हैं 1.5 से 3, ठीक है।
इस प्रकार बदलते हुए भारों के लिए यानी फ्लक्चुएटिंग लोड्स के लिए इक्विवेलेंट टार्सनल मोमेंट और इक्विवेलेंट बेंडिंग मोमेंट का फार्मूला चेंज हो जाता है। क्या आ जाता है, एम में, एम के साथ क्या आ जाता है, के बी आ जाता है स्क्वायर, अगर इक्विवेलेंट टार्सनल मोमेंट की बात करें तो, और प्लस टी के साथ क्या आ गया, के टी का स्क्वायर हो गया, ठीक है। इसी तरह से इक्विवेलेंट बेंडिंग मोमेंट में के बी और के टी आ जाएंगे उसी में, ठीक है। तो अगर फ्लक्चुएटिंग लोड्स हैं, मतलब लोड हमेशा फ्लक्चुएट कर रहे हैं, तो वहाँ के बी और के टी लाना होता है, ठीक। अब जो है हम लोग सवाल देखते हैं कुछ, ठीक है, इस पर, क्योंकि इसमें के सारे थ्योरी जो है कंप्लीट हो गए हैं। अब इस पर क्या देखते हैं हम लोग, सवाल देखते हैं। तो सवाल आपके सामने है, ठीक है। क्या लिखा है, पहला सवाल कि 200 आरपीएम पर 20 किलोवाट पारेषित करने के लिए ठोस शाफ्ट का व्यास ज्ञात कीजिए, ठीक है। हम ये चाहेंगे कि आप लोग एग्जाम में इंग्लिश में तो पढ़िए ही पढ़िए, लेकिन आजकल जो है आ, बिल्कुल भी सॉरी हिंदी में मतलब आप अपना पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है क्वेश्चन पेपर को, लेकिन इंग्लिश वाला जरूर ध्यान दीजिए, क्योंकि आजकल जो है इतना ट्रांसलेशन में गड़बड़ी हो गया है, ठीक है, कि आप समझ नहीं पाएंगे हिंदी वाला। तो कहीं ऐसा ना हो कि आप समझ ही नहीं पा रहे हैं और आप इंग्लिश में पढ़ते तो शायद समझ जाते। तो आप कोशिश जरूर करिएगा दोनों माध्यम में पेपर को पढ़े, ठीक है। इससे आपको क्लियर कट आइडिया मिलेगा क्या करना है। एक्चुअली में कभी कभी हिंदी में जब आप पढ़ते हैं तो आपको पता ही नहीं चल पाता है एक्चुअली में क्या लिखना है, ठीक है। और कभी कभी हो जाता है ऐसा कि आपको कुछ और लिखना चाहिए था, इंग्लिश में पढ़ने के बाद आपको पता चलता है और हमने लिख दिया कुछ और हिंदी में पढ़ने के बाद, ठीक है ना। तो उस चीज को थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और हमेशा आपको बोला भी जाता है कि इंग्लिश वाला मान्य होगा, तो इंग्लिश वाला पढ़ के आप क्वेश्चन लगाएंगे तो ज़्यादा आपके लिए सही रहेगा। फिर भी यहाँ पे सही सही क्वेश्चन है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो 200 आरपीएम पर 20 किलोवाट पारेषित करने के लिए ठोस शाफ्ट का व्यास ज्ञात कीजिए, यानी ठोस शाफ्ट है उसका व्यास ज्ञात करना, 200 आरपीएम पर इतना किलोवाट पावर ट्रांसमिट करता है। इस्पात के लिए परम अपरूपक प्रतिबल यानी कि आपका ultimate tensile sorry ultimate shear stress दिया हुआ है, ठीक है, यानी कि शियर जो एक्चुअली में ये यील्ड होना चाहिए, क्योंकि एक डक्टाइल मटेरियल में कोई अल्टीमेट नहीं होता है, ठीक है ना, यील्डिंग पर ही फेलियर स्टार्ट हो जाता है, तो अल्टीमेट यूज करना सही नहीं, फिर भी आपको लिखा है तो आप करिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। हम आप लोग को ये सब चीज़ें बताए हुए हैं ठीक ठीक से, ठीक है ना। तो यहाँ पे होती है, क्या करेंगे, ये सब चीज़ें होती हैं मिस्टेक। अब क्या है, तथा सुरक्षा गुणांक क्या है, आठ है, यानी फैक्टर ऑफ सेफ्टी एट है। यदि ठोस शाफ्ट की जगह खोखला शाफ्ट प्रयोग किया जाना है तो आंतरिक तथा बाह्य व्यास ज्ञात कीजिए, जबकि आंतरिक तथा बाह्य व्यास के बीच का अनुपात 0.5 का है, ठीक है। तो इसमें दोनों सवाल हो गया। पहले कह रहा है ठोस शाफ्ट का व्यास ज्ञात कीजिए, यदि उसी के जगह हालो शाफ्ट यूज किया जाएगा और हालो शाफ्ट में इंटरनल डायमीटर और आउट, आउटर एक्सटर्नल डायमीटर का रेशियो दिया हुआ है जीरो पॉइंट फाइव, तो इंटरनल और आउटर डायमीटर भी क्या होंगे वो भी बताइए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग करते हैं। तो सबसे पहले जो गिवन हुआ, गिवन है उसको हम लोग लिख लेते हैं। तो गिवन क्या है, देखिए हम तो इंडिकेट करके लिखेंगे, लेकिन आप एग्जाम में अगर पूरा लिखते हैं, जैसे लिखते हैं आरपीएम, तो एन से लिख दिया हमने सीधे 200 आरपीएम, ठीक है। आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि आरपीएम ऑफ द शाफ्ट, ठीक है। और पावर कितना ट्रांसमिट हो रहा है, तो पावर भी यहाँ लिख सकते हैं, हम केवल पी लिख रहे हैं तो 20 किलोवाट, ठीक है। और उसके बाद कह रहा है कि ठोस शाफ्ट का ज्ञात व्यास ज्ञात कीजिए, तो पी ट्वेंटी किलोवाट हो गया। तो सबसे पहले यहाँ पे जरूरी हो जाता है हमको टी निकालना, ठीक है, क्योंकि हम जो फार्मूला यूज करेंगे शाफ्ट का डायमीटर निकालने के लिए यूज करेंगे, उसमें हमारा टी आएगा, ना कि पी और एन आएगा। तो यहाँ पे एक हम आपको फार्मूला बताए थे, P is equal to two pi N T over sixty thousand, ठीक है, या फिर या फिर जहां पे ये ध्यान देना है सिक्सटी थाउजेंड रहेगा तो पी किलोवाट में है और टी क्या है न्यूटन मीटर में है, ये तो ध्यान देना है, ठीक है। या फिर आप क्या कर सकते हैं, या फिर आप कर सकते हैं एन टी अपान पंचानवे पचास, जो भी आपको सही लगे। तो हम लोग ये यूज करते हैं two pi N T upon sixty thousand, तो यहाँ से टी क्या हो जाएगा sixty thousand into P upon two pi N, ठीक है। तो sixty thousand into P twenty kilowatt, क्योंकि ये किलोवाट में ही होगा पावर जब सिक्सटी थाउजेंड होगा, अगर केवल सिक्सटी होता तो वाट में होता, ठीक है ना। तो ये हो गया। उसके बाद टू पाई पाई हो गया, एन कितना है आपका दो सौ आरपीएम, तो यहाँ से टी निकल जाएगा। तो टी कैलकुलेटर में जब कैलकुलेट करेंगे हम लोग, ठीक है, तो हम कैलकुलेटर से कैलकुलेट भी करते हैं और मैच भी कराएंगे बुक से। तो चलिए थोड़ा सा समय देंगे आप लोग, कुछ सेकंड्स का। हम्म चलिए तो इसको हम लोग निकालते हैं, निकालते हैं टी का मान। तो sixty thousand into twenty is equal to this हो गया। फिर डिवाइड करना है हमको टू पाई, यानी two two into pi into two hundred, ठीक है। इसको करेंगे तो नौ सौ चौवन आ रहा है, ठीक है, नौ सौ चौवन, हाँ ठीक है, नौ सौ चौवन दशमलव नौ दो नौ सिक्स फाइव एट सिक्स, ये क्या आ गया न्यूटन मीटर में। आप चाहे लिखेंगे जितना लंबा उतना आपका एक्यूरेट आंसर आएगा, लेकिन हम जो यूज करेंगे, क्योंकि जो स्ट्रेस यूज करेंगे वो किस में यूज करेंगे हम लोग, वो यूज करेंगे हम लोग न्यूटन पर मीटर एम एम स्क्वायर में, तो इसको इसीलिए इसको हम लोग न्यूटन एम एम में कर लेते हैं। तो एक हज़ार से गुणा कर लेंगे तो न्यूटन एम एम में हो जाएगा, तो नौ पाँच चार नौ दो नौ, ठीक है, नौ पाँच चार नौ दो नौ पॉइंट सिक्स फाइव एट सिक्स क्या हो गया, न्यूटन एम एम हो गया। अब देखिए कुछ चीज़ें यहाँ पे अभी आ, अब आपके पास फार्मूला है, चलिए उसको अभी समझा देंगे यहीं। तो अब आपके पास फार्मूला है tau is equal to sixteen T upon pi D cube. यहाँ से सॉलिड शाफ्ट का डायमीटर निकाल सकते हैं, तो यहाँ से D cube is equal to क्या हो जाएगा, sixteen T upon pi tau. लेकिन यहाँ पे टाउ है कहाँ, ये भी तो निकालना सबसे जरूरी है। तो टाउ कहाँ है, तो टाउ यहाँ पे देखते हैं, तो टाउ में आपका क्या लिखा है, ये अधिकतम वाला लिखा है, परम वाला लिखा है, और फैक्टर ऑफ सेफ्टी दिया है। तो अगर फैक्टर ऑफ सेफ्टी नहीं देता है, अगर आपके साथ फैक्टर ऑफ सेफ्टी नहीं देता, ध्यान दीजिएगा, अगर आपके पास फैक्टर ऑफ सेफ्टी नहीं देता है, ठीक है, तो समझिए वो टाउ ही दिया है जो स्ट्रेस का मान दिया है। लेकिन अगर फैक्टर ऑफ सेफ्टी दे दिया तो समझ लीजिए वो टाउ नहीं दिया है। तो टाउ निकालने के लिए आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एक्चुअली में जो ये दिया है, ये ये यील्ड वाला दिया है या अल्टीमेट आप कह सकते हैं, तो फेलियर कह सकते हैं। मान लीजिए ये कह रहा है टाउ फेलियर दिया है, ठीक है, क्या दिया है, ये सिग्मा नहीं, टाउ फेलियर दिया है, यानी इतने पर फेल होता है। तो टाउ फेलियर कितना दिया है, 360 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। आपको बताए थे फैक्टर ऑफ सेफ्टी वगैरह जब बताए थे तो उसमें हम आपको बताए थे हमेशा जो है हम लोग परमिसिबल स्ट्रेस या अलाउेबल स्ट्रेस का यूज करते हैं डिजाइन में। क्यों हम ये भी बताए थे क्यों हम लोग फैक्टर ऑफ सेफ्टी रखना क्यों हमारे लिए जरूरी है। तो सभी डिजाइन प्रोसीजर में फैक्टर ऑफ सेफ्टी रखा ही जाता है और फैक्टर ऑफ सेफ्टी रख के ही आपको बताया जाता है कि अनुमेय प्रतिबल एक्चुअली में फेलियर नहीं होता। तो यहाँ पे फेलियर दिया 360 दिया न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो इसको क्या करेंगे, टाउ जब निकालेंगे तो क्या होगा, टाउ फेलियर अपॉन क्या हो जाएगा, फैक्टर ऑफ सेफ्टी। और फैक्टर ऑफ सेफ्टी आपका कितना दिया एट, तो 360 डिवाइडेड बाई 8 कर लेंगे तो यहाँ से आपका मान आ जाएगा, टाउ का मान आ जाएगा, हम लोग कर लेते हैं डिवाइड 360 डिवाइडेड बाई 8, आपका आंसर आ गया 45। तो 45 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर हो गया, ठीक है। अच्छा चलिए अब 45 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो तो अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अपना वैल्यू रख देंगे, यहाँ से हमारा डी आ जाएगा। तो यहाँ से D cube is equal to हो जाता है सिक्सटीन, टी का मान रख देते हैं पंचानवे चार नौ दो नौ दशमलव छः पाँच आठ छः डिवाइडेड बाई, इसे याद कर लीजिए, जान लीजिए इसे एक, एक क्वेश्चन पिछली बार पूछा हुआ था, तो हो सकता है मतलब इसे क्वेश्चन आना या तो क्वेश्चन ही ज़्यादा पॉसिबिलिटी होता है, थ्योरी कम ही पॉसिबल पॉसिबिलिटी है, ठीक है। और टाउ का वैल्यू रख दिया 45, तो जैसे ही रख दिया तो यहाँ से डी जो है क्या करना है, इसका क्यूब रूट निकालना तभी डी निकलेगा। तो सबसे पहले आप क्या करिए, ये सारा वैल्यू निकाल लीजिए, ठीक है। सारा वैल्यू क्या करिए, कैलकुलेटर में एक साथ करते हुए जाइए और सारा वैल्यू निकाल लीजिए, ठीक है। फोर नाइन करके नाइन जो है सिक्सटीन इंटू हमने किया, देखिए कैसे कर रहे हैं, एक एक स्टेप हम बोल रहे हैं वैसे ही आपको भी कैलकुलेटर में करना। तो हमने लगाया पहले ब्रैकेट, फिर लिखा sixteen into nine five four nine, ठीक है, two nine point six five eight six, फिर ब्रैकेट हमने कर दिया बंद, फिर किया हमने डिवाइड, फिर एक और ब्रैकेट लगाया, ओपन किया, ब्रैकेट ओपन, फिर लिखा पाई इंटू फोर्टी फाइव, ठीक है, डिलीट किया फोर्टी फाइव, फिर हमने किया ब्रैकेट बंद। अब ब्रैकेट बंद करने के बाद अब जो इक्वल फिर किया हमने, जैसे ही हमने इक्वल किया वो मान जो आया एक्चुअली में वो आया, जो आंसर आया वो आया आपका कितना, डी क्यूब का मान। तो हमको निकालना उसका क्यूब रूट, तो क्या करेंगे उसी पर आपको या तो <clears throat> आपको क्या करना है, या तो उस नंबर को लिख के क्यूब रूट निकालिए, नहीं तो डायरेक्टली क्या करिए, आपके कैलकुलेटर में एक जगह ऐसे कैप दिया होगा, क्या दिया होगा, ऐसे कैप दिया होगा। तो जैसे ये आंसर आ जाता उसके बाद उस कैप को दबाइए, ठीक है, उस कैप को दबाइए। और जब आप कैप को दबाते हैं तो ध्यान दीजिएगा कि आपके पास लिखा है ना, ऐसे लिखा होना चाहिए ए एन एस, यानी आंसर के ऊपर ऐसे कैप लिखा तब तो सही है, ठीक है। अगर ऐसा नहीं लिख रहा तो कहीं गड़बड़ है, आंसर आपका करेक्ट नहीं आएगा। तो ए एन एस करके जैसे ही कैप दिया, अब उसके बाद क्या करेंगे, आप ब्रैकेट लगाएंगे, ठीक है, ब्रैकेट उसके बाद लगाएंगे, वन करेंगे और क्यूब रूट निकालना तो वन करेंगे और फिर डिवाइड करेंगे, फिर थ्री करेंगे, फिर ब्रैकेट बंद कर देंगे, ठीक है, फिर इक्वल दबाएंगे, आपका आंसर आ जाएगा। और इस तरह से आपका आंसर आ रहा है forty seven point six three M M, क्योंकि एम एम में सारा वैल्यू हमने रखा था लंबाई का, तो यहाँ पे जो वैल्यू आया वो एम एम में आया, ठीक है, तो ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये सॉलिड शाफ्ट के केस में होगा, लेकिन अगर हालो शाफ्ट हो तब क्या करेंगे, लेकिन अगर हालो शाफ्ट हो, क्योंकि क्वेश्चन में कहा है कि हालो शाफ्ट हो तब ज्ञात कीजिए आंतरिक और बाह्य व्यास, तो उसमें लिखा है, पहले ही हम लिख लेते हैं कि हालो शाफ्ट के केस में जो दूसरा केस है फॉर हालो शाफ्ट, आपका D I upon D O जो लिखा है वो कितना दिया है, zero point five. D I upon D O कितना लिखा है, जीरो पॉइंट फाइव। तो अब ये D I upon D O zero point five को हम क्या करते हैं, आ, इसको हम लोग अपने दिमाग में रख लेते हैं और इसी को हमने क्या माना था, सी, तो इसको लिख लेंगे इक्वल टू सी। उसके बाद फार्मूला लगाएंगे tau is equal to sixteen T upon pi D outer का cube one minus C to the power four. बस यहाँ से काम हमारा बन जाएगा, ठीक है। यहाँ से हमको डी आउटर का क्यूब पहले निकल जाएगा, तो यहाँ से डी आउटर के क्यूब का क्या फार्मूला बन जाएगा, डायरेक्टली फार्मूला फार्मूला लिख देते हैं इसके लिए। तो डी आउटर का क्यूब इज इक्वल टू हो जाएगा sixteen T upon pi tau one minus C to the power four. तो सिक्सटीन टी का वैल्यू रख देते हैं, टी का वैल्यू जो है जो भी है हम निकाले थे पहले, पीछे देखते हैं एक बार, आ, कितना है, nine five nine five four nine two nine point six और समथिंग करके था, इसको ऊपर से ही देख लेते हैं, सिक्स फाइव एट सिक्स, ठीक है। तो सिक्स फाइव एट सिक्स रख दिया, आ, ये सिक्स फाइव एट सिक्स, ठीक है, और divided by pi into tau यानी forty five one minus C to the power four. C कितना है आपका जीरो पॉइंट फाइव के पावर फोर। तो या तो इसको पहले एक बार आप निकाल लीजिए जिससे आपका आसान हो जाए, एक बार में भी कर सकते हैं, लेकिन जिनको एक बार में करने आता है उनको लिए तो ठीक है, लेकिन जो पहली बार कर रहे हैं वो एक काम नहीं करेंगे, एक बार में पूरा सॉल्यूशन नहीं करेंगे, क्योंकि आपसे गलतियां हो सकती है, मोस्ट प्रोबेबल चांस है कि आपको गलती, आपसे गलती हो। तो सबसे पहले इसका वैल्यू ही निकाल लीजिए। तो इसका वैल्यू कैसे कैलकुलेटर में आप निकाल सकते हैं, क्या करिए वन माइनस करिए और जीरो पॉइंट फाइव के पावर कर दीजिए सीधे फोर, ठीक है। उसके बाद इक्वल दबा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। आ, तो आपका आंसर आ जाएगा zero point nine three seven five. तो इसको रख दीजिए यहाँ पे, तो हो गया sixteen into nine five four nine two nine point six five eight six divided by pi into forty five into zero point nine three seven five, ठीक है। ये क्या आप गया आपका आ गया डी आउटर क्यूब। अब फिर वही प्रोसीजर सेम जो बताए हैं वही फॉलो करेंगे। क्या करेंगे, पहले ब्रैकेट लगाएंगे, sixteen into nine five four nine two nine point six five eight six, bracket बंद। फिर उसके बाद क्या लगाएंगे, डिवाइड करेंगे, ब्रैकेट लगाएंगे, पाई है तो pi into four five into point nine three seven five, फिर ब्रैकेट बंद। ये आपका आंसर आया। ये जो भी आया डी आउटर का क्यूब आया। फिर क्यूब रूट निकालने पर क्या करेंगे, क्यूब रूट निकालने के लिए ऐसे कैप वाला जो साइन है उस पर उसको दबाएंगे, फिर ब्रैकेट लगाएंगे, वन डिवाइडेड बाई थ्री करेंगे, यानी क्या करेंगे, ऐसे ब्रैकेट लगाएंगे वन डिवाइड थ्री, फिर ब्रैकेट बंद, और फिर क्या कर देंगे, इक्वल दबा देंगे, फिर क्या कर देंगे, इक्वल दबा देंगे, इक्वल दबा देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो डी आउटर क्यू, डी आउटर का मान आया, सॉरी क्यूब रूट तो निकल ही गया, तो डी आउटर का मान आया आपका 48 पॉइंट, ठीक है, डी आउटर का मान आया सही है 48.669, यानी 48.67 हम कह सकते हैं, 669 आया यानी 48.67 mm। तो डी आउटर मिल गया, अब यहाँ से डी इनर निकल जाएगा, तो ये भी आंसर आपका आ गया। और जान लीजिए अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो एक साथ 10 नंबर का ही आएगा, और एक्चुअली में आता भी है, ठीक है। डिजाइन का प्रीवियस ईयर पेपर उठा के देखिए, कई क्वेश्चन है जो 10-10 नंबर के आते हैं, ठीक है, 10 नंबर का एक ही क्वेश्चन रहता है। तो डी आउटर क्या होगा, डी सॉरी डी इनर क्या होगा, डी आउटर अपान टू, क्योंकि दोनों में क्या है, आधे का ही तो रेशियो है। इसका 0.5 का मतलब ही क्या हुआ, वन बाई टू, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये डी आउट डी इनर हो जाएगा इसका आधा, यानी 48.67 डिवाइडेड बाई टू, ठीक है। तो यहाँ से डिवाइडेड बाई टू कर देंगे, 48.67 24.34, ठीक है, इतना हो जाएगा। 335 आएगा, लेकिन वो जो है उसके बाद कर लेंगे, जब 5 हटाएंगे तो, तो चूंकि इवन ऑड नंबर है तो यहाँ से क्या हो जाएगा। और हमेशा लास्ट में यूनिट लिखना न, न भूलें, ठीक है, यूनिट जरूर लिखें, नहीं तो उसका क्या मतलब हुआ, डी आउटर 75 क्या मतलब हुआ, क्या पता उसको, क्या पता कि ये कौन सी क्वांटिटी है, क्वांटिटी भी तो पता होनी चाहिए। जैसे ही आप एम एम लिखते हैं तो पता चल जाता है एग्जामिनर को या किसी को भी कि ये क्या है, डी आउटर कहीं ना कहीं किस लंबाई को प्रदर्शित करता है। अगर कोई डी आउटर वैसे 75 लिख दिया, कहीं कोई लड़के ने न्यूटन कर दिया, तो ये क्या होगा, इसका मतलब ये 75 न्यूटन यानी डी आउटर तब तो फोर्स को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो यूनिट लिखना इसीलिए जरूरी हो जाता है, आप क्वेश्चन के लास्ट में जब आंसर आता है तो यूनिट जरूर लिखें, बिना यूनिट के छोड़ेंगे तो उसका कोई मतलब नहीं रह जाता, फिर वो जस्ट मियर नंबर हो जाता है, ठीक है, कोई क्वांटिटी नहीं रह जाती, ठीक। तो इस चीज को ध्यान रखेंगे। अब एक और क्वेश्चन है, यहाँ पे देखते हैं, ये आपका कौन सा क्वेश्चन है, ये बेंडिंग मोमेंट वाले पर क्वेश्चन है। अभी जो था हमारा टॉर्शनल मोमेंट वाले पर का क्वेश्चन था, ठीक है।
टॉर्शनल मोमेंट वाले पर था, अब हम लोग देखेंगे बेंडिंग मोमेंट वाले पर का क्वेश्चन। ठीक है, अब हम लोग क्या देखेंगे, बेंडिंग मोमेंट वाला क्वेश्चन। चलिए तो देखते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन जो है आपके सामने है। एक रेलवे ट्रैक धुरे को पहिए के आधार के बाहर प्रत्येक धुरे के बक्से पर 102 mm दूरी पर कार्यरत 50 किलो न्यूटन भार से भारित किया जाता है। गेज 1435 mm है। पहिए के बीच धुरे का व्यास ज्ञात कीजिए यदि अनुमेय प्रतिबल बासठ न्यूटन पर एम एम स्क्वायर से अधिक न हो। अगर इससे अधिक न हो अनुमेय प्रतिबल आपका, यानी मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस या मीन जो सिग्मा बी होता है वो इससे ज़्यादा न हो। तो सारी चीज़ें जो गिवन है वो लिखते हैं हम लोग। और सबसे पहले फिगर बना लेते हैं। तो फिगर बनाते हैं, ये पहिए का आपका पहिया है, ठीक है ना। पहिए पर क्या लगेगा, रिएक्शन लगेगा, तो पहिए को जगह पर हमने रिएक्शन लगा दिया। और गेज दूरी इन्हीं के बीच की जो दूरी होती है वही गेज होता है, वो है 1435 mm। अब इसके बाहर, पहिए के बाहर 120 mm पर धुरा बॉक्स द्वारा इस पर, सॉरी 102 mm दूरी पर क्या लगाया जाता है, कितने, 50 किलो न्यूटन के भार से भारित है, ठीक है, धुरे बक्से के पहिए के आधार के बाहर, ठीक है। तो 50 दोनों ओर लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे एग्जैक्टली नहीं लिखा है, इंग्लिश में लिखा होता तो सब समझ में आता कि हाँ एक्चुअली में दो दिखेगा, लेकिन एक्चुअली में यहाँ पे दो लग रहा है, एक से नहीं काम चलेगा, ठीक है। 50 किलो न्यूटन इधर भी और 50 किलो न्यूटन इधर भी यहाँ पे लग रहा है, और दोनों का, दोनों जो है डिस्टेंस कितना है, 102 mm का, ठीक है। तो अब निकालना है कि इस एक्सल का, ठीक है, धुरे का, धुरा मतलब एक्सल का डायमीटर कितना होगा, ठीक है, व्यास याद करना है। तो उसके लिए क्या होगा, हमारे पास जो बेंडिंग मोमेंट सबसे पहले निकालेंगे, तो वो तो अभी बाद में निकालते हैं, जो जो दिया है वो लिख ही लेते हैं, जो आपका फोर्स वगैरह से कोई मतलब है नहीं, ठीक है, बाकी कुछ भी कहीं भी कुछ नहीं, ठीक है। तो मेनली हम सॉल्यूशन करते हैं, आप लोग लिखना होगा जैसे लिखते चलिएगा। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट निकालते हैं। तो ये ध्यान रखेंगे जो हम लोग यूज करते हैं sigma B upon thirty two M upon pi D cube, हम यही यूज करेंगे, ठीक है। आपको मन कर रहा है ये वाला M upon I is equal to sigma B upon Y use करने का, सिग्मा बी अपान आर यूज करने का, तो आप करिए, ठीक है, लेकिन हम तो यही यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से एम जो हो जाता है वो हो जाता है आपका, आ, एम को कैसे निकालते हैं, एम जो हो जाएगा आपका मैक्सिमम मतलब एम जो होता है एक्चुअली हम क्या लिखने वाले थे, एम जो है एक्चुअली मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट है, ठीक है। तो ये क्या है, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट है। तो पूरे जो है इसमें जो शाफ्ट में यूज हो रहा है, मतलब इंड्यूस हो रहा है यानी उत्पन्न हो रहा है, वो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट। तो मान लीजिए पॉइंट्स हैं, मान लीजिए पॉइंट ए है, ये बी है, ये सी है और डी है, ठीक है। ए बी सी डी हमने पॉइंट्स मान लिया। तो ए बी सी डी पॉइंट में तो बी पर और सी पर जब आप बेंडिंग मोमेंट निकालेंगे तो वहीं पे मिलेगा, क्योंकि जहां पे लोड लगे होते हैं वहीं पे बेंडिंग मोमेंट निकालते हैं, और किनारे पर तो जीरो होगा, ठीक है। आप लोग इतना तो किए होंगे bending moment, shear force bending moment diagram में। तो एक्चुअली में हम लोग केवल बी और सी पर निकालेंगे तो देखेंगे दोनों जगह बराबर है। क्यों? आप जो है पूरा निकालने की कोशिश मत करिए, बस क्या करिए, इस पॉइंट पर इधर की ओर लोड लग रहा है तो इधर से आइए, राइट हैंड साइड से आते हैं। तो राइट हैंड साइड से जब आते हैं तो इस पर जो बेंडिंग मोमेंट आता है, ये कैसा बेंडिंग है, सैगिंग है, है ना, सैगिंग है, ठीक है। मतलब ऐसे बेंड होगा बीम, तो इसको सैगिंग है, तो सैगिंग का मतलब क्या होता है, सॉरी हॉगिंग है, ठीक है। तो हॉगिंग तो ये क्या होगा, <clears throat> नेगेटिव होगा, ठीक है ना, हॉगिंग है, ठीक है, सैगिंग नहीं है, हॉगिंग है। तो हॉगिंग है तो क्या होगा, नेगेटिव होगा, ठीक है। तो नेगेटिव मान से हमको मतलब नहीं है, बस मैग्नीट्यूड से मतलब है। तो यहाँ पे देखेंगे एम एट अगर निकालेंगे सी तो आपको क्या मिलेगा, 50 किलो न्यूटन का बल है तो 50 गुणे एक हजार न्यूटन हो गया, और डिस्टेंस कितना है, 102 एम एम। बल से उस पॉइंट की दूरी कितनी है, 102 एम एम। तो यहाँ से आपका क्या मिल जाता है, एम एट सी। और अगर आप एम एट बी भी निकालते हैं तो भी वही आएगा, और यहाँ पर भी नेगेटिव ही आएगा। तो नेगेटिव पॉजिटिव यहाँ साइन से मतलब नहीं है, मैग्नीट्यूड से मतलब है। तो maximum bending moment M at C और एम एट बी दोनों जगह सेम ही है, और यही बराबर है इतने के, तो ये मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट हो गया। तो इसको इसी तरह से रहने देते हैं, और ये किसमें होगा, न्यूटन एम एम में, क्योंकि ये जो डिस्टेंस है हमने एम एम में रखा। तो यहाँ से आपको क्या करना है, बस डी का मान निकालना है। तो डी क्यूब क्या हो जाएगा, thirty two M upon pi sigma B. तो यहाँ से क्या हो जाएगा आपका, देखिए, तो यहाँ से हो जाएगा थर्टी टू एम, एम कितना है यहाँ पे है आपके सामने, पचास गुणे एक हजार गुणे एक सौ दो divided by pi sigma B. Maximum bending stress permissible कितना है, सिक्सटी टू है, sixty two newton per M M square रख देंगे। फिर वो यही कैलकुलेशन इसी तरह से करेंगे जैसे आपको बताएं। देखिए सेम आया, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। जब आप कैलकुलेशन इसमें कर लेंगे तो आपका आंसर जो आएगा, आंसर जो आ रहा है जो बुक में है, ठीक है, आप जो है देख लीजिएगा, एक बार कंफर्म कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा हो भी सकता है इसमें गल, गलत आ जाए, कोई इसमें नहीं है, ठीक है।
क्योंकि मुझे लग रहा है ये 102, हाँ सही किया, ठीक है। तो आ, आना ही चाहिए इतना, 94.27, 94.27 mm, ठीक है। तो ये आपका यहाँ से डायमीटर निकल जाता है। ठीक, अब जो है एक लास्ट क्वेश्चन है जो देख लेते हैं, जो कंबाइंड पर है, ठीक है। तो कंबाइंड वाला ये थोड़ा हम लोग थोड़ा फास्ट जाएंगे क्योंकि समय अब ज़्यादा हो रहा है। तो <clears throat> यहाँ पे एक ढलवा लोहे की घिरनी है, ठीक है, जिसमें जिसका व्यास 800 mm है, सबसे पास के बियरिंग से आ, कितने का 245 एम एम का प्रबल प्रलंब है, यानी ओवरहंग है, ठीक है। यह नीचे से एक विद्युत मोटर द्वारा चलाया जाता है। पट्टे के सिरे के ऊर्ध्वाधर समांतर पट्टे के तने पक्ष पर खिंचाव 4000 न्यूटन, ढीले पक्ष पर खिंचाव 1200 न्यूटन है। घिरनी का भार 600 न्यूटन है। यदि अनुमेय अपरूपण प्रतिबल 80 एमपीए तक, तक सीमित हो तो घिरनी के शाफ्ट का उचित व्यास ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे आपके सामने एक घिरनी है, ठीक है। एक्चुअली यहाँ पे एक शाफ्ट है पहले तो, और शाफ्ट क्या है, ओवरहंग है, ठीक है। यहाँ बियरिंग है, इसका मतलब होता है बियरिंग, ये जो सिंबल है वो किसको दिखाता है, बियरिंग का सिंबल है, ठीक है। ये आपका बियरिंग का सिंबल है और यहाँ पे पुली लगा हुआ है, यहाँ पे आपका क्या लगा हुआ है, पुली। पुली को नीचे से चलाया जाता है, ठीक है। तो इसका साइड व्यू हम ऐसे देख रहे हैं, मोटर से चलाया जाता है, हम इसका ज्यादा कुछ नहीं रखते हैं यहाँ पे, ठीक है। सिंपल फिगर बनाते हैं। और यहाँ पे जो ओवरहंग है ये कितना है, 240 mm का है। कितने का ओवरहंग है, 240 mm का लिखा हुआ है, ठीक है। और सॉरी 245 mm का, तो 245 कर लेंगे। और पुली का कुछ भार भी है, पुली का भार कितना है, पुली का भार लिखा है 400 न्यूटन, सॉरी 400 न्यूटन है, घिरनी का भार 600 न्यूटन है। पुली मतलब वही घिरनी, घिरनी का भार 600 न्यूटन है, ऐसे है। और इसको मोटर द्वारा चलाया जा रहा है, तो मोटर द्वारा चलाया जाएगा तो यहाँ पे पट्टे लगे होंगे, ठीक है ना, इसके ऊपर ऐसे पट्टे लगे होंगे दोनों ओर से। तो एक और T1 कर लेते हैं, एक और T2, या P1 कर लेते हैं, एक और P1 कर लेते हैं, एक और P2, ठीक है। तो ये P1 क्या है, टाइट साइड में टेंशन है, P2 slack side में, स्लैक मतलब ढीला, तो P2 कम होगा P1 से, ठीक है। तो यहाँ पे <clears throat> अब उसके बाद इतना तो फिगर हो गया। उसके बाद 400 न्यूटन, हाँ लिखा भी है, P1 जो है 4000 न्यूटन है, टाइट साइड में खिंचाव कितना है, 4000 न्यूटन है। और P2 यानी कि स्लैक साइड में खिंचाव कितना है, 1200 न्यूटन है, ठीक है। तो कह रहा है कि घिरनी का भार 600 न्यूटन, यदि अनुमेय अपरूपण प्रतिबल 80 एमपी है तो घिरनी का घिरनी के शाफ्ट का उचित व्यास ज्ञात कीजिए, यानी इस शाफ्ट का डायमीटर हमको डी निकालना है, ठीक है। तो अब देखेंगे डायमीटर शाफ्ट पर क्या क्या फोर्सेज लग रहे हैं, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पे लिखा है ओवरहंग है, ओवरहंग का मतलब बेंडिंग मोमेंट जो लगेगा, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट, वो क्या लगेगा, इस पर कितना फोर्स लग रहा है नीचे की ओर, ठीक है, और इनटू जहां से ओवरहंग है उसका डिस्टेंस, तो आपका कितना होगा, यहाँ पे मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट यानी एम निकालेंगे तो देखिए ध्यान से, एक तो घिरनी का वेट है 600 न्यूटन और ये दोनों भी नीचे की ओर खिंचाव ही हैं, तो ये भी बल जुड़ेंगे, यानी कितना हो जाएगा, घिरनी का भार मान लीजिए W से हम लिखते हैं अगर, तो हो जाएगा आपका W plus P one plus P two, इतना टोटल लोड इंटू डिस्टेंस कितना है 245 mm, ठीक है, 245 है 245 रखेंगे, तो W कितना है 600 प्लस चार हजार प्लस P2 कितना है 1200 और गुणे 245, ठीक है। तो यहाँ से कैलकुलेट कर लेंगे तो हमारा m का मान आ जाएगा, ठीक है, कर ही लेते हैं, क्या ही समझ आएगा, कर ही लेते हैं। छः सौ प्लस सॉरी छः सौ प्लस चार हजार प्लस बारह सौ, तो अंठावन सौ हो गया ये, और गुणे क्या कर लिया दो सौ पैंतालीस, तो यहाँ से दो सौ पैंतालीस कर लिया तो ये हो गया आपका one four two one triple zero, ठीक है, न्यूटन एम एम। ये तो आपका आ गया बेंडिंग मोमेंट। तो अब टार्क कितना लग रहा है, टार्सनल मोमेंट इस पर कितना लग रहा है, तो एक्चुअली देखिए ये P1 और P2 के कारण ही टार्क लगेगा, क्योंकि वो ही खिंचाव है, पट्टे में ही खिंचाव है जो इसको घुमाएगा। तो क्या है, P1 जो होगा ज्यादा होगा, P2 कम होगा। और देखिए आप जब ध्यान से समझेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे जो P1 actually P1 और P2 का डिफरेंस है वही इसको क्या कर रहा है, घुमा रहा है, यानी P1 minus P2, ठीक है, इतना फोर्स, ठीक है, इतना फोर्स लग रहा है वही घुमाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन केवल फोर्स से तो टार्क निकलेगा, इतना तो रिजल्टेंट फोर्स है जो घुमाएगा, मतलब अगर इस दिशा में घुमा रहा है तो आपका इतना फोर्स लगेगा। उसके बाद इसका क्या निकाल लेंगे, क्या किससे किसके अबाउट रोटेट कर रहा है, तो रे अपने सेंटर के अबाउट रोटेट कर रहा है, तो पुली का क्या निकाल लेंगे, यहाँ पे लिख लेंगे रेडियस। तो पुली का रेडियस भी दिया होगा, आठ सौ एम एम व्यास है, तो यहाँ पे R by two sorry D by two कर लेंगे, यानी आर कर लेंगे तो वो तो हो ही जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो इसको आर ही लिखेंगे, ठीक है, क्या लिखते हैं आर। तो यहाँ से हमको टार्क मिल जाएगा P one minus P two, यानी चार हजार, क्या मिल जाएगा, चार हजार माइनस बारह सौ गुणे आर कितना हो गया चार सौ एम एम, ठीक है, क्योंकि आठ सौ एम एम डाया है तो रेडियस कितना हो जाएगा चार सौ एम एम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं, चार हजार माइनस बारह सौ इज इक्वल टू इतना हो गया अट्ठाईस सौ गुणे चार सौ, यानी कि आ गया आपका एक सौ बारह, ठीक है, और चार जीरो, एक दो तीन चार जीरो, ठीक है, ये हो गया हमारा न्यूटन एम एम में, ठीक है। तो इतना न्यूटन एम एम में आपका टार्क आ गया और इतना न्यूटन एम एम में आपका क्या आ गया, बेंडिंग मोमेंट आ गया, ठीक है। अब यहाँ से क्या कर लेंगे, या फिर इसको Ten to the power three कर दे क्या, मतलब एक चार दो एक गुणे दस के घात तीन कर देंगे न्यूटन एम एम में, ताकि आसान हो जाएगा, मतलब आप कॉमन ले सकते हैं। चलिए वो तो आ, आगे भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ भी दस के घात तीन कर सकते हैं, ग्यारह बीस, ठीक है। अब देखिए अब हमको लगाना है, इसका डायमीटर निकालना है। तो अभी बताया है क्या क्या दिया है, अभी हमने बताया कि शाफ्ट का डिजाइन किस पर करते हैं, maximum principle sorry maximum shear stress theory पर। तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी के अनुसार फार्मूला क्या होता है, tau max is equal to sixteen T upon pi D cube, sorry sixteen upon pi D cube केवल करते हैं और under root M square plus T square, ये फार्मूला हमने बताया। तो इसी से हमारा क्या होगा, डी क्यूब निकलेगा। तो D cube is equal to हो जाएगा ऐसे sixteen upon pi tau max, या यही टाउ है, ठीक है, यही परमिसिबल वाला स्ट्रेस है जो आपका दिया हुआ है, सिक्सटी टू एम पी ए करके दिया हुआ है, और under root M square plus T square कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, सारे वैल्यू रखेंगे, आपका डायमीटर निकल जाएगा, ठीक। तो यहाँ से हो जाएगा D cube sixteen upon pi tau कितना है, सिक्सटी टू एम पी है, अस्सी एम पी है, सॉरी कितना है, अस्सी एम पी है, देख देख लेते हैं एक बार। हाँ अस्सी एम पी है तो अस्सी एम पी रख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अस्सी एम पी होगा, यानी 80 न्यूटन पर M M square. M P A का मतलब वही होता है, हम लोग जानते हैं। अब यहाँ पे एम की वैल्यू रख दीजिए और अपना टी का वैल्यू रख दीजिए और उसका स्क्वायर कर दीजिए, फिर स्क्वायर रूट निकाल लीजिए, फिर यहाँ से जैसे जैसे कहें वैसे डी निकाल लेंगे, डी निकालेंगे आपका आंसर आएगा, इसमें देख लेते हैं जिसमें दिया हुआ है वो है फोर्टी एट पॉइंट सिक्स सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से आपका मिल गया forty eight point six six M M जो है आपका आंसर आ जाएगा। आप लोग कैलकुलेट करके एक बार कंफर्म कर लेंगे, ठीक है। तो ये जो है आपका पूरा जो है डिजाइन ऑफ शाफ्ट जो है कंप्लीट हो जाता है अब, ठीक है। इसमें बहुत अच्छे से हमने सारा रिवीजन कर लिया है, ठीक है, कोई चीज़ छूटा भी नहीं है, रिवीजन क्या एक एक चीज़ नहीं छूटा है, ठीक है। आपका सारा चीज़ हो जाएगा अगर आप अच्छे से इस क्लास को फॉलो करेंगे तो सीरियसली, ठीक है। और क्योंकि क्वेश्चन भी लगभग हर टाइप के हमने करवा ही दिए इसमें, <clears throat> यही तीन टाइप के होते हैं मेनली, और करवा ही दिए, ठीक है। तो मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।